हेलो, नमस्कार, स्वागत करता हूं मैं आप सभी का आपके अपने channel study for civil services में। दोस्तों, यहाँ पे हम environment से संबंधित current affairs जून से लेकर जनवरी तक आपके साथ बाइलिंगुअल यानी हिंदी और इंग्लिश दोनों ही भाषाओं में डिस्कस कर रहे हैं। तो अपना आज का टॉपिक शुरू करने से पहले मैं गुजारिश करना चाहूँगा, हमारे कुछ पेड कोर्सेज चलते हैं जहाँ पे हम यूपीएससी की और अलग-अलग स्टेट एग्जाम्स की तैयारी करवाते हैं, स्टडी मटेरियल प्रोवाइड करते हैं और साथ में आपको गाइडेंस भी देते हैं। तो अगर इस बारे में आपको और जानकारी चाहिए हो तो दिए गए दो नंबर्स में से किसी पे भी कॉल करें, हम आपकी ज़रूर सहायता करेंगे। तो दोस्तों, जो हमारा पहला टॉपिक है वो है जीएम कॉटन के बारे में, यानी जेनेटिकली मॉडिफाइड कॉटन के बारे में। तो मैं, अ, न्यूज़ शुरू करने से पहले आपको यहाँ पे एक बैकग्राउंड देना चाहूँगा। तो दोस्तों, जो बीटी कॉटन है वो एकमात्र अकेला ऐसा जीएम क्रॉप है जिसमें हमारे देश ने कल्टीवेशन की परमिशन दी हुई है। तो क्या है ये बीटी कॉटन? ये बेसिकली यूएस की एक बेयर मोनसैंटो नामक ऑर्गेनाइजेशन द्वारा डेवलप किया गया एक जेनेटिकली मॉडिफाइड कॉटन क्रॉप है। जेनेटिकल मॉडिफिकेशन का क्या मतलब है? समझ लीजिए, अगर ये कोई क्रॉप है, इसमें कुछ ऐसी नई तरीके के मैं जीन्स इंसर्ट कर दूं जिसकी वजह से उसके पास कोई रेजिस्टेंस पावर आ जाए। एग्जाम्पल आपको देता हूं, समझ लीजिए ये कोई क्रॉप है, ये एक कीड़ा है जो हर बार इस पे लगता है और इसकी फसल को नष्ट कर देता है, लेकिन बड़ी समस्या आती है, लोग मुश्किल से उसको उगाते हैं, ये कीड़ा हर बार लगता है और उसको नष्ट कर देता है। तो क्यों ना मैं इसमें कोई ऐस, ऐसा जेनेटिक मॉडिफिकेशन करूं, यानी कोई ऐसा जीन्स इसमें इंट्रोड्यूस करूं जिससे ये कीड़े से रेजिस्टेंट हो जाए, यानी जब भी कीड़ा इसको खाने आए तो कीड़ा खुद ही मर जाए या फिर कीड़ा इसको महसूस करके दूर भाग जाए। तो इस तरीके का जो मॉडिफिकेशन होता है, जब कोई जीन्स हम इस पे इंसर्ट करते हैं उसको कहते हैं जेनेटिक मॉडिफिकेशन। तो देखिए, बेसिक तो आप समझ चुके हैं जेनेटिक मॉडिफिकेशन के पीछे क्या है। अब अगर जीएम कॉटन की बात करें तो निश्चित तौर पे कोई इसी तरीके का जेनेटिक मॉडिफिकेशन किया होगा कॉटन के क्रॉप में। तो यहाँ पे क्या किया गया है दोस्तों, एक सॉइल का बैक्टीरिया लिया गया है, बैक्टीरिया का नाम है बेसिलस थुरिनजिएनेसिस। इस बैक्टीरिया से दो जीन्स निकाले गए हैं जो कि हैं क्राई वन ए बी और क्राई टू बी सी। ये जो दो जीन्स निकाले गए हैं ये कॉटन के पौधे में इनकॉर्पोरेट कर दिए गए, जिससे अब ये जो कॉटन आपके सामने आया है ये है जेनेटिकली मॉडिफाइड, क्योंकि इसमें बाहर से दो जीन्स इंसर्ट किए गए हैं। होता क्या है और ये क्यों किया गया, देखिए कॉटन जो है उसकी फस, आ, फसल पे एक पिंक बॉलवॉर्म नामक कीड़ा अटैक करता है, जिसकी वजह से वो इस पूरी कॉटन की फसल को नष्ट कर देता है। तो हमको इस समस्या से निजात पाना था, तो हमने कैसे पाया? अब जो ये नई कॉटन आई है, ये नई कॉटन में दो तरीके के गुण हैं। एक तो ये कुछ प्रोटीन्स इस तरीके के रिलीज करती है जो टॉक्सिक होते हैं नेचर में। तो जब भी ये कीड़ा यहाँ पे आता है, इन टॉक्सिक प्रोटीन से या तो ये, अ, देख के दूर भाग जाता है या फिर वो वहीं पे मर जाता है। तो बेसिकली जो हमारा, अ, पूरा इशू था कि ये जो कीड़ा है पिंक बॉलवॉर्म, ये आके कॉटन की फसल को नष्ट कर देगा, इसका हमने यहाँ से समाधान कर दिया। अब ये इस तरीके के टॉक्सिक प्रोटीन प्रोड्यूस करेगा कि कीड़ा यहाँ पे आएगा ही नहीं, तो इससे ये कॉटन जो है वो बेसिकली इस पिंक बॉलवॉर्म के अटैक से रेजिस्टेंस हो गई। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं। उसके अलावा इसको कमर्शियल तौर पे सैंक्शन कर दिया गया था सरकार द्वारा 2002 में। तो ये है एक बैक स्टोरी जीएम कॉटन के बारे में। अब यहाँ पे एक और चीज़ हमको जानना ज़रूरी है जेनेटिक इंजीनियरिंग अप्रेजल कमेटी के बारे में, जो कि यहाँ पे मेंशन्ड आपको दिख रही है, जेनेटिक इंजीनियरिंग अप्रेजल कमेटी। यही कमेटी इन्वॉल्व है जो ये तय करती है जो हमारा ये जेनेटिकली मॉडिफाइड कोई भी क्रॉप है, क्या वो सही है, क्या वो एनवायरनमेंट को नुकसान तो नहीं पहुंचाएगा, क्या उसको अगर हम कल्टीवेट करेंगे तो ह्यूमन हेल्थ को नुकसान तो नहीं पहुंचाएगा। तो उसकी पूरी फिटनेस चेक करती है ये कमेटी, और ये कमेटी है एनवायरनमेंट मिनिस्ट्री के अंडर। इस कमेटी में कुछ एक्सपर्ट्स होते हैं, ज़रूरी है एक्सपर्ट्स का होना, और साथ में कुछ सरकारी लोग भी होते हैं। जो भी ये कमेटी डिसीजन लेती है ये एनवायरमेंटल मिनिस्ट्री को बताती है। अगर वो मिनिस्ट्री डिसीजन अप्रूव करती है तो वही फाइनल माना जाता है। जैसे फॉर एग्जाम्पल अगर मान लेते हैं हम जीएम कॉटन की बात करें तो इसने पहले देखा, इसने कहा भाई जीएम कॉटन हर तरीके से सेफ है। ऐसा भी है कि अगर आगे वाले टाइम में हम देखें किसी भी तरीके से इसका ह्यूमन हेल्थ पे इम्पैक्ट तो नहीं पड़ रहा, तो भाई उसमें भी ये सेफ ही दिख रही है। तो इस कमेटी ने एनवायरनमेंट मिनिस्ट्री को कहा कि भाई ये कॉटन वाला जो जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप है ये सेफ है। इस मिनिस्ट्री ने कर दिया ओके। ओके करने के बाद जीएम कॉटन अलाउ कर दिया गया 2002 में। इस कमेटी ने जीएम कॉटन के अलावा दो और ऐसे जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप्स को अलाउ कर दिया है, जिसमें एक तो है ब्रिंजल और दूसरा है मस्टर्ड। लेकिन समस्या ये है कि अभी एनवायरनमेंट मिनिस्ट्री ने इसके लिए कोई भी डिसीजन नहीं लिया, इसीलिए इसको हम कमर्शियल तौर पे लॉन्च नहीं कर पा रहे अभी। तो ये मैंने आपको एक बैकग्राउंड क्लियर कर दिया है। अब हम चलते हैं इधर न्यूज़ की तरफ। ये जो आप मैंने आपको अभी कमी, कमेटी पढ़ाई है, इस कमेटी ने महाराष्ट्र सरकार से बोला है कि जो भी H T B T cotton उगा रहे हैं उनके खिलाफ एक्शन लिया जाए, जिससे वो इलीगल वैरायटी उगाना बंद कर सके। देखिए मैंने आपको बताया भाई बीटी कॉटन अलाउड है। बीटी कॉटन यानी कि वो जेनेटिकली मॉडिफाइड कॉटन जो पिंक बॉलवॉर्म को भगा देता है, ये अलाउड है। लेकिन यहाँ पे एक नई वैरायटी आ गई जिसको बोला H T B T cotton, और फार्मर जो है वो ये वाली वैरायटी अब उगा रहे हैं, और इसके उगाने के वजह से महाराष्ट्र सरकार को इस कमेटी ने बोला है कि भाई आपको ये पर्टिकुलर चीज़ को बंद करवाना पड़ेगा क्योंकि ये इलीगल है। ये जो H T B T cotton है ये हर्बिसाइड टॉलरेंट है। तो ये क्या है, इसमें जो हमारा पुराना जीएम कॉटन था उसके अंदर ही एक और नया जीन इंट्रोड्यूस किया गया है। वो जो नया जीन है उसका नाम है C P four E P S P S, और ये एक दूसरे बैक्टीरिया से लिया गया है जिसका नाम है एग्रोबैक्टीरियम टूमिफिसियंस। हालांकि ये नाम आपके लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, मैं आपको बस समझने के लिए बता रहा हूँ। तो यानी इसके एडिशन के बाद जो तैयार हुआ है वो एक नया वैरायटी है, पुराना वाला वैरायटी नहीं है। और जो नया है वो H T B T cotton है। एच टी यानी कि हर्बिसाइड टॉलरेंट।
और जो ये वाली वैरायटी है इसको अभी तक इस कमेटी ने अप्रूव नहीं किया है, लेकिन फिर भी किसान उसको उगाने लग गए महाराष्ट्र में। तो इसी वजह से कहा है इस कमेटी ने महाराष्ट्र सरकार को कि आपको एक्शन लेने की ज़रूरत है। जो भी व्यक्ति इस तरीके का वैरायटी उगा रहा है ये इलीगल वैरायटी है और इसके अभी इल इफेक्ट्स हमने पढ़े नहीं हैं। अब किसान उगाना क्यों चाह रहा है? किसान इसलिए उगाना चाह रहा है कि वो कहता है एक हर्बिसाइड है जो हम लोग अपने खेतों में छिड़कते हैं। देखिए हर्बी हर्बिसाइड छिड़कने से होता क्या है, यहाँ पे जो वीड्स होते हैं वो ख़त्म हो जाते हैं। वीड्स क्या हैं? वीड्स ऐसे अनवांटेड प्लांट्स हैं जो मुझे चाहिए नहीं, लेकिन ज़बरदस्ती मेरे खेत में उग गए क्योंकि उसमें पानी पड़ा है, फर्टिलाइज़र पड़ा है, तो यानी कि ये अनवांटेड प्लांट है। अब हम इसको हटाना क्यों चाह रहे हैं? देखिए अनवांटेड है ये, मेरे को किसी भी तरीके का कोई फ़ायदा पहुंचाएंगे नहीं, बल्कि सॉइल से न्यूट्रिशन लेते रहेंगे। अगर इसको हमने हटा दिया तो ये जो न्यूट्रिशन इसके पास जा रहा है ये एक प्रोडक्टिव पौधे के पास जा पाएगा। तो इसी वजह से हम लोग ऐसे वीड्स को हटाने की कोशिश करते हैं। अभी जो हर्बिसाइड है वो एक दवाई है, इसको जब खेतों में छिड़का जाता है तो ऐसे वीड्स जो हैं वो अपने आप मर जाते हैं। लेकिन समस्या ये होती है जब ये हर्बिसाइड छिड़का जाता है तो कई बार ऐसा होता है कि जो हमारी फसल है वो भी उसके साथ नष्ट हो जाती है। तो किसान कह रहा है ये जो मैंने नया वैरायटी यहाँ पे उगाया है ये हर्बिसाइड टॉलरेंट है, यानी अगर मैं अपने खेत में हर्बिसाइड नामक ये वाली दवाई जो छिड़कता भी हूँ तो उससे मेरी फसल नष्ट नहीं होती, उससे जो वीड्स हैं वही मरते हैं। और अगर मैं आपको और टेक्निकल बताऊं तो जो हर्बिसाइड है छिड़की जा रही है उसका नाम है ग्लाइफोसेट। तो ग्लाइफोसेट छिड़कने से फार्मर के दो फायदे हो रहे थे। एक तो वीड हट रहा था, तो वीड हटने से क्या हो रहा था, जो ज़बरदस्ती का न्यूट्रिशन वो खींचता खेत में लगे लगे वो न्यूट्रिशन नहीं खींच पा रहा, तो वो जो हमारी फसल उग रही है उसके पास जाएगा। दूसरी बात ये होती है फार्मर की वीड हटाने की अलग से कॉस्ट लगती है एक, तो अगर हम ये छिड़क देते हैं तो वो कॉस्ट माफ़ हो जाती है, बस इस दवाई को लाने का खर्चा होगा, बाकी आपकी सारी कॉस्ट हट जाएगी। भारत में जो ग्लाइफोसेट है सिर्फ ये रजिस्टर्ड है, या तो ये चाय के बागानों में इस्तेमाल की जा सकती है या फिर नॉन क्रॉप एरिया में, किसी भी क्रॉप एरिया में आप इसको इस्तेमाल नहीं कर सकते। अब आपको बात तो अभी तक ठीक लग रही है, लेकिन आप पूछ रहे होंगे इसमें समस्या क्या है, वो उगाएं क्यों नहीं? अगर आपने एक जीएम का यहाँ पे ऑलरेडी अलाउ कर दिया है तो ये भी अलाउ कर दो। देखिए समस्या इसमें ये है कि इसकी अभी तक सही से चेकिंग नहीं हुई। कई बार क्या होता है, जो हर्बिसाइड छिड़का जाता है वो पौधे में कहीं ना कहीं लगा रह जाता है। अगर मान लीजिए वो पौधा हमने आगे जाके कंज्यूम किया, अगर वो कुछ एडिबल पौधा है, खाने योग्य पौधा है या कोई ऐसी फसल है, उसमें वो हर्बिसाइड लगा रह गया तो पौधे के ज़रिए कई हर्बिसाइड ऐसे होते हैं, आप कितना भी उसको धो लें, साफ़ कर लें, लेकिन वो उसमें से नहीं हटते, तो वो आपके शरीर में आ सकते हैं और आपको अलग-अलग तरीके की बीमारियां कॉज कर सकते हैं। इसीलिए बहुत ज़रूरी है कोई भी नई चीज़ ऐसी इंट्रोड्यूस करने से पहले आप चेकिंग करें।
क्योंकि देखिए अगर ये पौधा इंट्रोड्यूस कर दिया जो हर्बिसाइड टॉलरेंट है, ये हर्बिसाइड की छिड़काव की वजह से मरता नहीं है, तो फार्मर भर भर के वहाँ पे हर्बिसाइड छिड़केगा कि उसका वीड नष्ट हो जाए। लेकिन वो हर्बिसाइड कहीं ना कहीं अगर इस पौधे में रह गया और किसी ना किसी तरीके से वो ह्यूमन बॉडी में एंटर हो गया तो वो अलग-अलग तरीके की बीमारियाँ कॉज कर सकता है। तो इसीलिए प्रायर चेकिंग बहुत ज़रूरी है, जो यहाँ पे हुई नहीं है, इसी वजह से अप्रूवल नहीं दिया गया है और फिर भी किसान वो उगा रहा है। तो इसी वजह से ये आ, कमेटी कह रही है महाराष्ट्र सरकार को, आप ऐसे किसानों को रोकें जो ये नई वाली वैरायटी उगा रहे हैं। अब ये जीएम क्रॉप्स है, इनके साथ कुछ कंसर्न्स भी जुड़े होते हैं। कई लोग कहते हैं कि जीएम वाले अगर कोई कंजम्पशन क्रॉप्स में यूज़ हो रहा है, जैसे कि अभी हमने बात की कि ब्रिंजल या फिर बैंगन को भी अलाउ कर दिया गया है, हालाँकि एनवायरनमेंट मिनिस्ट्री ने अभी उसमें हामी नहीं भरी। ये क्या होगा, कल को ये हम सबकी थाली में परोस के खाया जाएगा। अगर ये खाया जाएगा तो क्या पता कल को ये ह्यूमन कंजम्पशन की वजह से कोई बीमारी कॉज कर दे। तो ये जो है आ, कई जो लोग हैं जो इसके विपक्ष में हैं इस पूरे कॉन्सेप्ट के, वो कहते हैं ये अनसेफ होता है ह्यूमन कंजम्पशन के लिए। उसके अलावा पेस्टिसाइड छिड़की जाती है तो वो पॉइजनिंग भी कर सकती है, क्योंकि इतनी पेस्टिसाइड छिड़केगा किसान, अगर वो वहाँ पे टॉलरेंट पौधा है तो कि वो जब इनहेल करेंगे हम तो हमारे नुकसान होगा, जो फार्मर खुद छिड़क रहा है उसको भी नुकसान होगा। और ये हमने देखा भी है महाराष्ट्र में 60 किसान और लेबर्स अपनी जान से हाथ धो बैठे जब वो पेस्टिसाइड छिड़क रहे थे और साथ-साथ उसको इनहेल भी कर रहे थे। भाई कॉमन कॉमन सी बात है, अगर आप कोई चीज़ यहाँ छिड़केंगे, दवा छिड़केंगे तो आप सांस तो लेंगे, सांस के साथ वो भी आपके अंदर जाएगी। तो यहाँ पे देखा गया पेस्टिसाइड पॉइजनिंग से कई किसानों की मृत्यु हो गई, तो ये आगे जाके भी संभव है। उसके अलावा यहाँ पे देखिए इनडिस्क्रिमिनेट यूज हो रहा है ग्लाइसोफेट का, माफ़ कीजिएगा ग्लाइफोसेट का। तो इनडिस्क्रिमिनेट अगर यूजेज होगा तो मैंने आपको वही सारी चेन बताई कि किसी ना किसी तरीके से अगर ये ह्यूमन बॉडी में पहुंच गया तो ये कोई बीमारी भी कॉज कर सकता है। हालांकि ये कैटल, माफ़ कीजिएगा, हालांकि ये कॉटन की यील्ड को शायद बढ़ाए, हो सकता है अगर आप पहले 100 यूनिट कॉटन प्रोड्यूस कर रहे थे तो अब आप 120 करने लगे, लेकिन ये भी संभव है कि अगर इसको कभी कोई कंज्यूम कर लेगा, भले ही ह्यूमन हो भले ही कोई जानवर हो, तो उसके शरीर पर इल इफेक्ट्स आ सकते हैं। फिर हम चलते हैं अपने अगले टॉपिक की ओर। यहाँ पे हम लोग फॉरेस्ट लैंडस्केप के रिस्टोरेशन की बात कर रहे हैं, यानी जो हमारा फॉरेस्ट का लैंडस्केप है वो ख़त्म होते जा रहा है। कैसे ख़त्म हो रहा है? डेजर्टिफिकेशन नाम की एक आ, समस्या है जो हमारे अच्छे लैंडस्केप्स को ख़त्म कर रही है। हो क्या रहा है बेसिकली, मरुस्थलीकरण इसको हम हिंदी में कहते हैं। इसमें हो क्या रहा है, धीरे धीरे करके जो भी हमारी फर्टाइल लैंड होती है वो धीरे धीरे करके इनफर्टाइल होती जाती है और एक टाइम पे ये लैंड ऐसी हो जाती है जब उस पर आप कुछ भी उगा नहीं सकते। तो इसको आप कहते हैं ये आपकी लैंड जो है डेजर्टिफाइड हो गई। तो इंडिया ने कमिट किया था कि हम इस डेजर्टिफिकेशन से लड़ेंगे और इसी के तहत उसने एक प्रोजेक्ट अभी लॉन्च किया है जहां पे वो डिग्रेडेड फॉरेस्ट लैंडस्केप को रिस्टोर करने की बात कर रहा है टोटल पाँच स्टेट्स में। जो अनाउंसमेंट है ये सी ओ पी फोर्टीन के बाद आया है, यानी कि UNCCD का फोर्टीन सेशन जो हुआ है, जो कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी हुई है, जो कि इंडिया ने होस्ट की है, उसकी मेज़बानी भारत ने ही की है वर्ष 2019 में, उसके बाद ये अनाउंसमेंट किया गया है कि इस तरीके की हम स्कीम लाएँगे। देखिए, अगर UNCCD की बात करूं मैं तो Rio Summit जो कि 1992 में हुई थी, उसके तहत कुछ चीज़ें यहाँ से निकल के आई थी। इस पर्टिकुलर समिट को हम लोग Earth summit भी कहते हैं। यहाँ से एक, अ, तीन तो, अ, बड़े-बड़े कन्वेंशंस निकल के आए थे, जिसमें से एक था UNFCCC, एक था UNCBD जो कि बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी से डील करता है, ये पहला वाला climate change से डील करता है, और तीसरा था UNCCD जो कि डेजर्टिफिकेशन को रोकने से डील करता है। उसके अलावा इसमें कुछ और चीज़ें भी आई थी, जैसे कि एजेंडा 21, जैसे कि फॉरेस्ट प्रिंसिपल। अब ये यहाँ पे तो आ गई, मैंने आपको बता दिया कि U N triple C, U N F triple C है, UNCBD है और UNCCD है। सबकी अपनी अपनी यहाँ पे फोकस एरियाज थे। इसमें हम लोग climate change की तरफ फोकस कर रहे थे। UNCCD में हम लोग डेजर्टिफिकेशन को रोकने को, अ, फोकस कर रहे थे। और जो अगर UNCBD की बात करें तो यहाँ पे हम लोग बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी को कैसे कंजर्व किया जा सके, कैसे सस्टेनेबल यूज़ में लाया जा सके, इस पे कंजर्व, अ, इस पे बात कर रहे थे। अब हर एक चीज़ के बारे में डिस्कस करने के लिए लोगों को मिलना तो पड़ेगा, सभी कंट्रीज़ को मिलना पड़ेगा। तो मिलने के लिए हम लोग conference of parties का ऑर्गेनाइजेशन कराते हैं। क्या है समझ लीजिए, एक कमरा है, कमरे में जितने भी देश हैं सब आके एक साथ बैठे हैं और यहाँ पे climate change पे चर्चा करेंगे, यहाँ पे चर्चा करेंगे कैसे हम डेजर्टिफिकेशन को रोकें, और तीसरे वाले में चर्चा करेंगे कैसे हम बायोलॉजिकल डाइवर्सिटीज़ को कंजर्व कर सकते हैं, उनको सस्टेनेबल यूज़ पे ला सकते हैं। तीनों के अंदर अलग-अलग COPs होती हैं क्योंकि तीनों अलग-अलग टॉपिक को डील करते हैं। तो जो अभी वाली सीओपी हुई है ये इस वाले के अंदर हुई है, इसके अंदर अभी तक टोटल तेरह COPs हुई थी। ये फोर्टीन्थ अभी 2019 में कंडक्ट की गई, जहां इंडिया ने मेज़बानी की है। तो इस प्रोसेस के तहत हम लोग जो इकोलॉजिकल फंक्शनैलिटी खो गई हैं, धीरे-धीरे डिग्रेड हो रही हैं, उनको वापस रीगेन करने की कोशिश कर रहे हैं, जिससे कि अल्टीमेटली हम लोग ह्यूमन की वेलबींग को बढ़ा सकें, एनहेंस कर सकें, जो फॉरेस्ट के लैंडस्केप खराब हो गए हैं उनको बेहतर कर सकें। तो यानी ओवरऑल, ओवरऑल इकोसिस्टम की ही बेहतर दशा के लिए हम ये पर्टिकुलर प्रोसेस में उतर रहे हैं। अब इसके तहत क्या-क्या किया जा रहा है, नए-नए पेड़ लगाए जा रहे हैं, उसके अलावा नेचुरल, नेचुरल रीजनरेशन पे फोकस किया जा रहा है, एग्रो फॉरेस्ट्री पे फोकस हो रहा है, land के मैनेजमेंट को बेहतर किया जा रहा है जिससे कि वो अच्छे इस्तेमाल में लाया जा सके। तो ये पॉइंट्स आपको ध्यान रखने हैं। फिर हम चलते हैं Ozone pollution की तरफ। देखिए Ozone जो है वो दो यहाँ पे काम करता है। अगर ये Ozone ट्रोपोस्फेयर में होता है तो फिर तो ये अच्छा काम करता है, यानी आपको पता है Ozone लेयर है एक ऊपर जो कि सूर्य से आने वाली यूवी रेज को नीचे आने से रोकती है। ये यूवी रेज अगर नीचे आ जाती हैं डायरेक्टली तो ये इंसानों को और पेड़ पौधों को, पशु पक्षियों को अलग-अलग तरीके की बीमारी कॉज करती हैं। इंसानों में स्किन रिलेटेड डिजीज़ हो सकती है।
आई रिलेटेड डिजीज हो सकती है, इनफैक्ट कैंसर तक की बीमारियाँ इंसानों में हो सकती हैं इन यूवी रेज के डायरेक्ट संपर्क में आने से। वहीं पे अगर आप प्लांट्स की बात करें तो देखिए प्लांट में क्या हो सकता है, प्री मैच्योर वो एज उनकी एज हो सकती है, यानी जल्दी उनकी एज ज़्यादा हो जाएगी और करके वो धीरे धीरे उनकी डेथ हो जाएगी, एक एक करके पत्ते गिरने लगेंगे। तो इस सबको बचाने के लिए हमारी स्ट्रेटोस्फेयर में Ozone मौजूद है। क्षमा करिएगा, ये ट्रोपोस्फेयर की बात नहीं, यहाँ पे हम लोग स्ट्रेटोस्फेयर की बात कर रहे हैं। तो हमारी जो अर्थ की एटमॉस्फेयर के लेयर्स हैं उसमें हम लोग स्ट्रेटोस्फेयर की बात कर रहे हैं। जब स्ट्रेटोस्फेयर में Ozone मौजूद है एज अ लेयर तो वो यूवी रेज से हमको प्रोटेक्ट करती है। लेकिन वही Ozone अगर आपके ट्रोपोस्फेयर में मौजूद है तो वो एक पॉल्यूटेंट का काम करती है। वो यहाँ पे स्मॉग का कारण बनती है, जिसकी वजह से विजिबिलिटी कम होती है, रेस्पिरेटरी डिजीज़ होते हैं, आई डिजीज़ होते हैं। अब ये न्यूज़ में क्यों है? दिल्ली ने अभी फ़िलहाल में Ozone pollution रिकॉर्ड की है, जो कि करीब 1.22 टाइम्स ज़्यादा है उसके एवरेज Ozone एक्सपोजर से, जो कि है 100 म्यूजी पर सेंटीमीटर। Ozone ट्रोपोस्फेयर वाली जनरली डायरेक्टली एमिट नहीं होती, ये एक सेकेंडरी पॉल्यूटेंट की तरह काम करती है। ये व्हीकल से एमिट होती है, इंडस्ट्री से होती है, पावर प्लांट से निकलती है। जब नाइट्रोजन ऑक्साइड और वॉलेटाइल ऑर्गेनिक कंपाउंड साथ में मिलते हैं सनलाइट की प्रेजेंस में, तो फोटोकेमिकल स्मॉग होता है। फोटोकेमिकल स्मॉग जो है वो Ozone को यहाँ पे कॉज करेगा। तीसरी सबसे इंपॉर्टेंट ग्रीन हाउस गैस है, तो फिर ग्रीन हाउस इफेक्ट भी ये कॉज करेगी। ग्रीन हाउस गैसेस क्या करती हैं, वो जो ऊपर से सनरेज से टेम्परेचर बढ़ाने वाली किरणें आती हैं, जब वो नीचे सतह पर टच होती हैं तो क्या होगा, धीरे धीरे करके वो वापस रिफ्लेक्ट बैक होंगी। यानी जो भी हीट ये कैरी करे होंगी किरणें, ये एक बार जब सतह पे लगेगी धरती की तो ये वापस वापस ऊपर रिफ्लेक्ट बैक होंगी। रिफ्लेक्ट बैक होते समय अगर ग्रीन हाउस गैसेस का ज़्यादा वहाँ पे प्रेजेंस है तो ये यहीं पे ट्रैप होके रह जाएंगी, जिससे होगा क्या, टेम्परेचर अर्थ का बढ़ जाएगा। अर्थ का टेम्परेचर बढ़ा तो उससे बहुत समस्याएं होंगी, ये climate change होगा। फिर उसके अलावा जो आइसबर्ग्स हैं वो मेल्ट होंगे, जिसकी वजह से सी लेवल जो है वो बढ़ेगा। सी लेवल बढ़ने की वजह से बहुत सारे टापू ऐसे हैं जो सबमर्ज हो जाएंगे। तो इन सब चीज़ों को रोकने के लिए आपको ग्रीन हाउस गैस का जो कॉन्सेंट्रेशन है उसको कम रखना चाहिए या बैलेंस रखना चाहिए। अगर ग्रीन हाउस गैसेस ज़्यादा हो गई तो फिर बहुत समस्या हो जाएगी और climate change और तेज़ी से होगा। और अगर हम Ozone की बात करें तो ये भी एक ग्रीन हाउस गैस है। सबसे ज़्यादा कार्बन डाइऑक्साइड, कार्बन मोनोऑक्साइड, माफ़ कीजिए कार्बन डाइऑक्साइड ही है, फिर है मीथेन, उसके बाद जो सबसे इंपॉर्टेंट ग्रीन हाउस गैस है वो है Ozone. तो इसके इस तरीके से इल इफेक्ट्स भी हैं, तो हमको उन चीज़ों का ध्यान रखना है। मैंने आपको बताया गुड Ozone क्या है, बैड Ozone क्या है। जो स्ट्रेटोस्फेयर में मौजूद है ऊपर की तरफ, वो आपको सूर्य से आने वाली यूवी किरणों से बचाती है, इस वजह से उसको कहते हैं गुड Ozone. जो नीचे ट्रोपोस्फेयर में मौजूद है उसको आप कहते हैं बैड Ozone, क्योंकि क्या है, वो एक पॉल्यूटेंट है। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है।
फिर हम चलते हैं अपने अगले टॉपिक पे, sustainable livelihood and adaptation to climate change. National Institute of Rural Development and Panchayati Raj ने फिलहाल एक ट्रेनिंग प्रोग्राम लॉन्च किया है, एक सर्टिफिकेट कोर्स लॉन्च किया है जिसका नाम है sustainable livelihood adaptation to climate change. इसके पास पैसा कैसे आएगा? इसको फंड किया जाएगा स्पेशल climate change फंड से, जो कि UNFCCC के अंडर सेटअप किया गया था, जिससे कि अडेप्शन और कैपेसिटी बिल्डिंग के प्रोजेक्ट्स में पैसा इन्वेस्ट किया जा सके। इसको इंप्लीमेंट किया जा रहा है इन कन्वर्जेंस विद महिला किसान सशक्तिकरण परियोजना, मनरेगा और दूसरी जो भी सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम है, इन सभी के साथ कन्वर्जेंस में यानी सबके साथ में इंप्लीमेंट किया जा रहा है। होगा क्या? <coughs> माफ़ कीजिएगा, होगा क्या इसमें? देखिए, ये जो प्रोग्राम है इसके तहत हम लोगों को एक सर्टिफिकेट यहाँ पे मिलेगा। तो ये सर्टिफिकेशन कोर्स है, तो अगर हमको सर्टिफिकेट ये ऑब्टेन हो गया तो बेसिकली हम एक सर्टिफाइड वर्कफोर्स के तौर पे काम कर पाएंगे भारत में। तो इसका ऑब्जेक्टिव ही ये है कि 200 से ज़्यादा certified climate smart community resource person तैयार करो, यानी जो क्लाइमेट स्मार्ट हो, जिनको समझ में आ रहा हो कि कैसे आपको सस्टेनेबल लाइवलीहुड की तरफ बढ़ना है, कैसे climate change से अडेप्ट करना है, ऐसे व्यक्ति तैयार करने हैं और साथ-साथ कम्युनिटी रिसोर्स की भी उनको पहचान हो। तो ये व्यक्तियों को हम लोग सर्टिफिकेट देंगे जिसके तहत वो एक कैडर क्रिएट करेंगे और वो आगे जाके इन सब चीज़ों के लिए और लोगों में जागरूकता फैला सकते हैं। फिर हम चलते हैं अपने अगले टॉपिक की ओर। यहाँ पे हम लोग कॉरपोरेट एवरेज फ्यूल एफिशिएंसी के बारे में बात कर रहे हैं, जो कि एक इकोनॉमी या एफिशिएंसी आप कुछ भी कह सकते हैं, उसका रेगुलेशन है। देखिए इसमें बात क्या हो रही है, फ्यूल की बात हो रही है। फ्यूल की एफिशिएंसी और इकोनॉमी को रेगुलेट करने के लिए कुछ यहाँ पे रूल्स बनाए गए हैं। तो फोकस कहाँ है, फ्यूल अगर आपका अच्छे से जलेगा, एफिशिएंटली जलेगा, तो व्हीकल से पोल्यूशन भी उतना ही एफिशिएंटली कम कॉज होगा। अगर मैं मानता हूँ कि हमारा कम यहाँ पे पेट्रोल या फ्यूल जलेगा तो उससे कम ही पोल्यूशन होगा। तो ओवरऑल हमारा टारगेट यही है कि हम पोल्यूशन कम कर सकते हैं जो भी व्हीकल से निकलता है। इन रेगुलेशंस के तहत हम लोग ने क्या किया है, सबसे पहले तो हमको कम करना है फ्यूल कंजम्पशन। मैंने आपको बताया अगर फ्यूल कम कंज्यूम होगा तो पोल्यूशन भी कम निकलेगा। वो कैसे हो सकता है, वो होगा अगर आपकी फ्यूल की एफिशिएंसी बेहतर हो जाए। उससे होगा ये कि आपकी गाड़ियों से निकलने वाली कार्बन डाइऑक्साइड के एमिशंस भी कम हो जाएंगे। इस तरीके के जो रेगुलेशंस आए थे भारत में वो 2017 से लागू किए गए हैं, जिसके अंतर्गत ये बताया गया है कि गाड़ियों से निकले, आ, निकलने वाला जो कार्बन डाइऑक्साइड का धुआं है उसको 130 ग्राम पर किलोमीटर से कम होना चाहिए 2022 तक, और अगर उसके बाद की बात करें तो धीरे-धीरे कम कर करके हमको 113 ग्राम पर किलोमीटर तक इसको लाना है। अगर इन नॉर्म्स पे किसी भी गाड़ी को खरा उतरना है तो उसको क्या-क्या चीज़ें चाहिए होंगी। सबसे पहले 2017 से 21 के बीच में गाड़ी को कम से कम अपनी 10 परसेंट फ्यूल एफिशिएंसी बढ़ानी पड़ेगी और क्योंकि 2022 के बाद हमको और ज़्यादा कम करना है इसको, यानी 113 ग्राम पर किलोमीटर पे लाना है, तो इसीलिए 2022 के बाद जो गाड़ियाँ उसको 30 परसेंट अपने इंजन को ज़्यादा फ्यूल एफिशिएंट बनाना होगा। इससे फ़ायदा क्या होगा? सबसे पहले एयर पोल्यूशन कम होगा, उसके बाद हमारा तेल भी कम लगेगा, उसके उसके अलावा अगर आप देखें तो हमारी इकोनॉमी में एक स्ट्रक्चरल शिफ्ट आएगा। फिर हम चलते हैं अपने अगले टॉपिक की ओर। यहाँ पे हम लोग Kaleshwaram lift irrigation project के बारे में चर्चा करेंगे। ये प्रोजेक्ट अभी फिलहाल में ही इनॉग्रेट किया गया है जयशंकर भूपालपल्ली डिस्ट्रिक्ट ऑफ तेलंगाना में। और इसके साथ इंपॉर्टेंट सिग्निफिकेंस ये है कि ये पूरी दुनिया का सबसे बड़ा मल्टी स्टेज और मल्टीपर्पज़ लिफ्ट इरिगेशन प्रोजेक्ट है। इससे पहले जो था वो अमेरिका में था, जिसका नाम था कोलोराडो लिफ्ट स्कीम। उसके बाद फिर इजिप्ट का लार्जेस्ट हुआ जिसका नाम था ग्रेट मैनमेड रिवर। और अब अगर ये वाला हमारा अच्छे से इंप्लीमेंट हो गया तो ये वाला हमारा लार्जेस्ट होगा। इसमें मल्टी स्टेजेस हैं और मल्टीपर्पज़ यूज़ में हम इसको ले सकते हैं। लिफ्ट इरिगेशन का ये काम करेगा। दो नदियों के कॉन्फ्लुएंस से ये पानी को हार्नेस करेगा। जब वो गोदावरी से आके मिलेंगी तब उन सब का, यानी अब तीन हो गई, तीन नदियों का पानी हार्नेस किया जाएगा। कौन से डिस्ट्रिक्ट में है? मेदीगड्डा, जो कि जयशंकर भूपालपल्ली डिस्ट्रिक्ट में है, वहां पे एक बैराज भी हम लोग बनाएंगे। कौन सी नदी के अक्रॉस इसको बिल्ड किया जा रहा है? तो गोदावरी नदी के अक्रॉस इसको बिल्ड किया जा रहा है। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। लिफ्ट्स और पंप्स के जरिए ये पानी को डाइवर्ट करेगा रिजर्वायर्स में, वाटर टनल्स में, पाइपलाइंस में, कैनाल्स में। साथ साथ इसमें सबसे लॉन्गेस्ट इरिगेशन टनल की भी स्थापना होगी, जो कि ग्लोबल लेवल पे भी लॉन्गेस्ट ही है। अगर इस प्रोजेक्ट की हम लोग हिस्ट्री में बात करें, जब अनडिवाइडेड आंध्र प्रदेश था उस समय इसका एक बड़े प्रोजेक्ट के तौर पे शुरुआत करने का आइडिया प्रपोज किया गया था। पर 2014 में जब तेलंगाना की फॉर्मेशन हो गया तो उसके बाद इस आइडिया को रीडिफाइन किया गया और वैसे फिर प्रपोज किया गया। इसको रीडिज़ाइन किया गया इस बात पे कि जो ओरिजिनल प्रोजेक्ट था, कहा गया कि उसमें बहुत सारे एनवायरमेंटल प्रॉब्लम्स हैं, तो उन सब प्रॉब्लम्स को ध्यान में रखते हुए हम एक नया प्रोजेक्ट यहाँ पे बनाएंगे, रीडिज़ाइन करेंगे पुराने वाले को। और रीडिज़ाइन प्रोजेक्ट जो है ये आपके सामने Kaleshwaram lift irrigation project के साथ तौर पे क्वालिफाई करता है। उसके अलावा ये भी कहा गया था कि जो पुराना वाला प्रोजेक्ट है उसमें वाटर स्टोरेज कैपेसिटी बहुत कम है, इस वाले में उससे कंपैरेटिवली ज़्यादा कर दी गई है। जो प्रोविजन है उसके अनुसार 148 टीएमसी फीट इसमें स्टोरेज कैपेसिटी होगी। हमारा अगला टॉपिक है Jal Shakti Abhiyan. वाटर कंजर्वेशन के लिए एक अभियान लॉन्च किया गया है जिसका नाम है Jal Shakti Abhiyan. क्या है? बेसिकली एक टाइम बाउंड प्रोजेक्ट है।
एक मिशन मोड कैंपेन के तौर पे काम करेगा और मेनली फोकस करेगा 1592 वाटर स्ट्रेस्ड ब्लॉक्स पे, जहाँ पे पानी की कमी आमतौर पे बनी रहती है। और ये जो वाटर स्ट्रेस स्ट्रेस्ड ब्लॉक्स हैं, ये बेसिकली 271 डिस्ट्रिक्ट्स में पड़ते हैं। तो इस कैंपेन से वाटर का कंजर्वेशन होगा और वाटर की सिक्योरिटी होगी। नीति आयोग की एक रिपोर्ट आई थी, उसके हिसाब से 600 मिलियन भारतीय करीब high to extreme water stress face करते हैं। पिछहत्तर प्रतिशत हाउस होल्ड्स ऐसे हैं जिनके पास पीने के लिए स्वच्छ पानी नहीं है। तो देखा जा रहा है कि हमारे देश में वाटर स्ट्रेस बढ़ता जा रहा है, तो इसी वजह से इस तरीके के प्रोजेक्ट का इंपॉर्टेंस और ज़्यादा हो जाता है जो वाटर कंजर्वेशन के ऊपर फोकस करे हुए हो। सरकार चाह रही है कि हर एक घर में ड्रिंकिंग वाटर पहुंचाया जा सके सस्टेनेबल मैनर में। ये जो Jal Shakti Abhiyan है, इसमें इंपॉर्टेंट बात यह है कि सिटीजन पार्टिसिपेशन के तहत ये चलाया जाएगा। दो फेजेस में इसको कंप्लीट करेंगे। पहला है एक जुलाई से पंद्रह सितंबर तक, दूसरा है एक अक्टूबर से तीस नवंबर तक। यहाँ पे जो भी वाटर स्ट्रेस्ड डिस्ट्रिक्ट्स हैं एंड ब्लॉक्स हैं उन पे फोकस किया जाएगा। यहाँ पे कोई अलग से फंडिंग नहीं दी गई है और कोई अलग से टारगेट्स नहीं रखे गए हैं कैंपेन के जो उसको हासिल करने हैं। बस इसमें एक मेन जो फोकस है वो यही है कि आपको पानी के कंजर्वेशन की तरफ ध्यान देना है। ये जो पूरी कैंपेन थी ये मानसून सीजन में चलाई जाने वाली थी, जुलाई से लेकर यानी कि सितंबर तक। उसके अलावा जो हमने यहाँ पंद्रह सौ बानवे वाटर स्ट्रेस डिस्ट्रिक्ट की बात की थी, ये आइडेंटिफाई किए गए थे सेंट्रल ग्राउंड वाटर बोर्ड द्वारा 2017 में। ये जो अभियान है ये बहुत सारी मिनिस्ट्रीज़ का एक कोलैबोरेटिव एफर्ट्स है। इसमें अलग-अलग मिनिस्ट्री एक साथ काम करेंगी और सब फोकस उस पर ही करेंगे कि वाटर को कैसे भी करके कंजर्व किया जा सके, उसका संरक्षण किया जा सके। और साथ में ये जो पूरा प्रोजेक्ट कोऑर्डिनेट किया जा रहा है वो किया जा रहा है एक डिपार्टमेंट द्वारा जो कि वाटर पे ही फोकस्ड है। उसका नाम है department of drinking water and sanitation. तो ये पॉइंट भी आपको ध्यान रखना है। अब दोस्तों हम चलते हैं अपने अगले टॉपिक पे। यहाँ पे हम लोग urban flooding के बारे में पढ़ने जा रहे हैं, यानी शहरी बाढ़। जब अर्बन एरिया में जनरली फ्लडिंग होती है तो उसका रीज़न क्या होता है? देखिए, उसका रीज़न होता है ज़्यादातर कि जो वहाँ का ड्रेनेज सिस्टम है वो चोक हो गया है। अब वो चोक कैसे हो सकता है? वो चोक हो सकता है अगर उसमें कोई प्लास्टिक फंस जाए, या फिर अगर हम जैसे कचरा ओपनली डंप करते हैं तो उस कचरे में से कुछ जाके इस पाइपलाइन में फंस जाए जिसकी वजह से पानी निकल ना पाए, तो वो पानी ऊपर भरता रहे। अब पानी भरता है और साथ में अगर मानसून सीज़न है, तेज़ बारिश हो रही है और अगर आपके ड्रेन्स चोक हो गए तो उसमें क्या होगा, जो पानी है वो शहरी इलाकों में बढ़ने लगेगा। इस प्रोसेस को ही आप शहरी बाढ़ या फिर urban flooding कहते हैं। यही चीज़ अभी मुंबई में भी देखी गई है और मुंबई में आमतौर पे इसको देखा जाता है। जैसे कि मैंने बताया urban flooding कैसे होती है, जब आपको रेनफॉल बहुत ज़्यादा हो रही हो और आपका जो ड्रेनेज सिस्टम है उस ड्रेनेज सिस्टम की कैपेसिटी से ज़्यादा रेन हो गई है, वो इतना नहीं ले सकता पानी, या फिर वो चोक हो गया किसी वजह से, तो उस केस में वो पानी जो है पूरा शहर में भर जाता है। ये रूरल फ्लडिंग से अलग है क्योंकि रूरल फ्लडिंग का क्या मतलब है? देखिए जनरली होता क्या है, नदी ऐसे जा रही है, लोग नदी के जितना पास हो सकता है वो सारा एरिया ऑक्यूपाई करते जा रहे हैं और वहाँ पे अपना घर बनाते जा रहे हैं। तो जनरली क्या होता है, जब नदी में पानी बढ़ता है तो नदी का जो इतना ज़्यादा है वो फ्लड प्लेन हो जाता है। जब नदी का पानी बढ़ेगा तो नदी का पानी बढ़ के इस एरिया तक आता है नॉर्मली। लेकिन क्या लोग यहाँ पे गर्मी में आए, लोगों ने कहा यार ये जगह पूरी खाली पड़ी है, यहाँ पे अपना घर बसा लो। तो लोग जो एनक्रोच कर रहे हैं फ्लड प्लेन्स को, उसी वजह से वहाँ पे बाढ़ आ रही है। urban flooding के रीजंस मैंने आपको बता दिए, अनएक्सपेक्टेड रेनफॉल हो गई जैसे कि श्रीनगर के फ्लड्स, या फिर एकदम से बहुत जगह से रन ऑफ हो गया पानी का जो एक जगह आके इकट्ठा होने लगा। फिर उसके बाद कहीं पे ग्लेशियल लेक्स है जो कि बर्स्ट हो गई हैं। तो बेसिकली ये जो तीन चीज़ें हैं ये एनवायरमेंटल फैक्टर्स में इंक्लूड होते हैं। इसके अलावा एंथ्रोपोजेनिक फैक्टर्स भी हैं, यानी मैन की वजह से जो फैक्टर्स रिस्पॉन्सिबल हैं urban flooding लाने में, उनको हम एंथ्रोपोजेनिक फैक्टर्स में कंसिडर करेंगे। जैसे अर्बन प्लानिंग आपकी ख़राब है, आपने ये सोच के प्लान ही नहीं किया है कि आने वाले समय में इस तरीके की समस्या आ सकती है, तो उस वजह से भी बहुत बार ऐसा होता है कि पानी शहरी इलाकों में जम जाता है। फिर अगर बात करें तो एनक्रोचमेंट करते जा रहे हैं लोग फ्लड प्लेन्स पे, जैसे मैंने आपको यहाँ पे बताया। हालांकि ये रूरल फ्लडिंग के जनरली फैक्टर्स होते हैं, लेकिन आप इसमें भी यहाँ पे मेंशन कर सकते हैं। उसके अलावा एक और बात मैं आपको बता, बताना चाहूँगा यहाँ पे कि आजकल हो क्या रहा है, हर जगह सीमेंटेड आप पूरी सतह करते चले जा रहे हैं, यानी कॉन्क्रीटाइजेशन बढ़ रहा है। तो एक समय क्या होता था, देखिए मैं यहाँ पे बनाता हूँ चित्र, ये है पुराना समय, उसके अगेंस्ट मैंने ये अभी का बनाया है। तो जो पुराना टाइम है वो उसमें ज़्यादातर जगह पे सीमेंटेड नहीं होता था, मिट्टी होती थी। तो जो भी बारिश हुई ये पानी मिट्टी में नीचे की तरफ परकोलेट हो जाता था और जाके ग्राउंड वाटर में मिल जाता था। तो इस पानी को जब मिट्टी एब्जॉर्ब कर लेती थी तो उस वजह से पानी भरता नहीं था, यानी वाटर लॉगिंग नहीं होती थी और बाढ़ भी नहीं आती थी। पर अगर आपने सब कुछ सीमेंटेड कर दिया है ऑलरेडी, आपने हर जगह से मिट्टी हटा दी है, तो क्या होगा, अगर पानी यहाँ पे गिरेगा तो सीमेंट में पानी अंदर तो नहीं जाएगा, तो पानी अपना रास्ता इस तरीके से मोड़ देगा और वो रन ऑफ होने लगेगा। तो इसको ही हम कहते हैं रन ऑफ। पानी का जब रन ऑफ बढ़ जाता है, पानी अंदर धरती सोख नहीं पा रही है, तो ऊपर ही ऊपर सतह पे बहता रहेगा। तो जब अंदर नहीं जाएगा, ऊपर सतह पे ही रहेगा, तो धीरे धीरे करके बारिश अगर बढ़ती गई तो पानी की भी मात्रा बढ़ती जाएगी, जिससे कि urban flooding कॉज हो सकती है। तो ये कॉन्क्रीटाइजेशन या बढ़ता सीमेंटाइजेशन जो है, ये भी एक समस्या के तौर पे हम यहाँ पे कंसिडर कर सकते हैं। फिर हम चलते हैं अगले टॉपिक की ओर। यहाँ पे हम all India tiger estimate के बारे में बात करेंगे 2018 के। 2018 में ये four year tiger census report release की गई है। इसके पहले 2014 में रिलीज़ की गई थी, यानी चार साल में एक बार रिलीज़ की जाती है। रिपोर्ट के अनुसार 2014 में टाइगर्स की संख्या थी 2226।
और अभी जो है टाइगर्स की संख्या हो गई है 2967, यानी नंबर ऑफ टाइगर्स में काफ़ी इजाफा आया है। तो ये किसका आउटकम है? हमने जो टाइगर को बचाने के लिए अलग-अलग प्रोग्राम चला रखे हैं, नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी के जो, अ, इनिशिएटिव्स चल रहे हैं, टाइगर रिजर्व्स हमने डिक्लेयर कर रखे हैं जिसके तहत हम ऐसे एरियाज में ह्यूमन इंटरवेंशन बहुत कम होने देते हैं। तो इन सब रीजन से ही टाइगर की पॉपुलेशन में बढ़ोतरी हुई है, जो एक अच्छी बात है। और इसके अलावा क्या फाइंडिंग है इसकी, सबसे ज़्यादा इंक्रीज कहाँ हुआ है टाइगर्स की, अ, पॉपुलेशन में, तो मध्य प्रदेश। ध्यान रखिएगा यहाँ पे ये क्वेश्चन बनने के, अ, चांसेस यहाँ से काफ़ी ज़्यादा हैं। 308 से यहाँ पे 2014 में अभी 526 हो चुके हैं। सेकंड नंबर पे है कर्नाटका, थर्ड नंबर पे उत्तराखंड और फोर्थ पे है महाराष्ट्र। तो इनमें से आप या तो रैंकिंग याद कर लें फर्स्ट सेकंड थर्ड, या फिर आप कम से कम दो के फिगर्स याद कर लें, क्योंकि आप अगर मेंस में इस तरीके के फिगर्स लिख के आएँगे तो आप ये दिखा पाएँगे कि भाई भारत के जो एनवायरमेंटल इनिशिएटिव चल रहे हैं, जो एनवायरमेंट को बचाने की हम लोग स्कीम लगातार चला रहे हैं, उसमें कहीं ना कहीं सक्सेस हमको मिल रहा है। कैसे दिख रहा है? क्योंकि भाई जो नए टाइगर एस्टिमेट आए हैं उसमें ये पता पड़ा है टाइगर की संख्या बढ़ी है। अगर टाइगर की संख्या बढ़ी है इसका तात्पर्य तो यही हुआ कि जो हम लगातार इनिशिएटिव्स ले रहे हैं, टाइगर की पोचिंग रोक रहे हैं, वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट में जो टाइगर को हमने दर्जा दे, दर्जा दे रखा है, इस सभी के तहत हमें सक्सेस मिल रहा है। तो आप इसको अपने पॉजिटिव पॉइंट में इंक्लूड कर सकते हैं। साथ साथ आप यहाँ पे फिगर्स भी लिखें, जैसे मध्य प्रदेश में 526 हो गए हैं 308 से बढ़ के, तो इन फिगर्स से आपके आंसर को और मजबूती मिलती है। हालाँकि एक चीज़ इसने ये भी बोली है रिपोर्ट ने कि लगातार जो भी टाइगर ऑक्यूपाइड एरिया है उनका लॉस होता जा रहा है। नेट लॉस करीब 17,881 स्क्वायर किलोमीटर्स का हो चुका है, या फिर 20% हम लोग टाइगर ऑक्यूपाइड एरिया खो चुके हैं पिछले चार साल में। लेकिन जो प्रे बेस है, यानी जो शिकार का टाइगर का बेस है, वो बढ़ रहा है। देखिए कनेक्शन क्या है, अगर आ, किसी भी जानवर के पास खाना भरपूर मात्रा में रखेंगे तो ऑब्वियसली उसकी जनसंख्या अच्छे से बढ़ेगी, वो अच्छे से ब्रीड करेगा। टाइगर के साथ भी सेम केस है। अगर इसका प्रे बेस अच्छा होता है, यानी जो इसका शिकार है वो काफ़ी मात्रा में उपलब्ध है, तो ये तेज़ ब्रीड करता है। अगर ये तेज़ ब्रीड करेगा तो टाइगर्स के नंबर में जल्दी जल्दी आपको इंक्रीज देखने को मिलेगा। तो इसीलिए प्रे बेस अगर आप बढ़ाएँगे तो आपको टाइगर के नंबर भी अच्छे मिलेंगे। तो यहाँ पे हमने ये स्ट्रैटेजी फॉलो की है, प्रे बेस बढ़ाया है, जिस वजह से टाइगर की मात्रा भी बढ़ी है। अब टाइगर की कंजर्वेशन, टाइगर की पॉपुलेशन क्यों इंक्रीज हुई है भारत में? जैसे मैंने आपको बताया, हमने माइग्रेशन बढ़ा दिया है, उससे टाइगर की पॉपुलेशन में इजाफा आया है। फॉरेस्ट डिपार्टमेंट ने कई सारे कंजर्वेशन एफर्ट्स चलाए हैं, जैसे मैंने आपको बताया एनटीसीए भी एफर्ट्स चला रहा है, टाइगर रिजर्व डिक्लेयर किए हैं हमने। उसके अलावा वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट के तहत टाइगर को जो दर्जा मिला हुआ है वो भी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है यहाँ पे। विजिलेंस हमने बढ़ा दी है, सीसीटीवी कैमरेज का हम लगातार इस्तेमाल कर रहे हैं, ड्रोन्स का इस्तेमाल कर रहे हैं हम टाइगर की मैपिंग के लिए। तो ये सब जो टेक्नोलॉजी को हम लोग उतार रहे हैं एनवायरमेंटल फील्ड में, ये बहुत बड़ा रोल प्ले करेगा इस तरीके के अच्छे इनिशिएटिव्स में। उसके अलावा हमने ब्रीडिंग कंडीशन भी बेहतर दी है, साथ साथ हमने यहाँ पे प्रे बेस भी बढ़ाने की कोशिश की है जिससे और ब्रीड हो रहे हैं तेज़ तेज़। तो ये सारे फैक्टर्स आप एक साथ अपने मेंस के आंसर में लिख सकते हैं, आपका आंसर बहुत बेहतरीन बन जाएगा। फिर हम चलते हैं राइनोसोरस के कंजर्वेशन पे। राइनोसोरस की बहुत ज़्यादा पोचिंग हो रही है, और पोचिंग जनरली क्यों होती है? जो राइनोसोरस का नाक होती है या फिर अगर आप कहें जो उसका सींग होता है, उसको काट के उसकी ट्रेडिंग की जाती है बाजार में और वो बहुत महंगा बिकता है। इस वजह से जनरली जो भी पोचर्स हैं वो लोग फोकस करते हैं राइनो की पोचिंग पे, जिससे उसको मारने के बाद उसकी नाक या फिर उसकी सींग को काट लिया जाए और उसको इंटरनेशनल मार्केट्स में ट्रेड किया जाए। इन्हीं सबको रोकने के लिए हमने एक स्पेशल राइनो प्रोटेक्शन फोर्स का गठन किया है। इसमें हम लोग जो भी शामिल होंगे उनको ट्रेन करेंगे कैसे पोचर्स से लड़ा जा सके और एनिमल के बिहेवियर को भी उनको समझना सिखाएंगे। अब ये जो फोर्स है इसको हमने काजीरंगा नेशनल पार्क जो कि असम में है वहाँ पे डिप्लॉय किया है। अब जो ग्रेट वन हॉर्न्ड राइनोसोरस है या इंडियन राइनो भी इसको कहते हैं, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, हो सकता है पूछ लिया जाए ग्रेट वन हॉर्न्ड राइनो का दूसरा नाम क्या है, तो आपको याद रखना इंडियन राइनो कहते हैं उसको। ये लार्जेस्ट राइनो की स्पीशी है, कहाँ कहाँ मिलती है? नेपाल, भूटान, पाकिस्तान और इंडिया, यानी जो हमारे आसपास के क्षेत्र हैं बस यहीं पे ये फैली हुई है। हम लोग जो इंडिया है वो करीब 2200 राइनोस का घर है और पिचासी परसेंट से ज़्यादा पॉपुलेशन इंडिया में ही निवास करती है। इसीलिए बहुत ज़रूरी है इंडिया में हम इनके कंजर्वेशन एफर्ट्स को बढ़ाएं, उनमें एक्टिवली जितना हो सके उतना पार्टिसिपेट करवाएं। जो राइनो भारत में पाए जाते हैं वो कौन-कौन से राज्यों में पाए जाएंगे, तो उत्तर प्रदेश, बंगाल और आसाम में जनरली आपको राइनोज देखने को मिलेंगे। वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ फंड के डेटा के अनुसार 2012 में आसाम के पास पूरे भारत की 91% राइनो की पॉपुलेशन है। तो देखिए आसाम को मॉनिटर करना कितना ज़रूरी है। 91% पूरे भारत की पॉपुलेशन आसाम में है, वो भी ज़्यादातर कहाँ पे है? काजीरंगा नेशनल पार्क में, और थोड़ी बहुत बची कुची Pobitora national wild life sanctuary में जो कि आसाम में ही है। तो आपको ध्यान रखना है काजीरंगा में बहुत ज़रूरी है मॉनिटरिंग करना। तो इसी वजह से ये जो हमारी फोर्स है इसको हमने काजीरंगा में लगाया है, वो मॉनिटर करेगी, उनको ट्रेन किया जाएगा राइनोज को जो लोग भी पोच करते हैं उनसे लड़ने के लिए और जो एनिमल है उसके बिहेवियर को समझने के लिए। अब यहाँ पे हम rhino conservation के एक प्रोग्राम की बात करते हैं जिसका नाम है इंडियन राइनो विजन 2020।
ये जो I R V twenty twenty है, इसको वर्ष 2005 में लॉन्च किया गया था। यहाँ पे इसके लॉन्च के पीछे चार संस्था ऐसी थी जो इन्वॉल्व थी। सबसे पहले आसाम की खुद का फॉरेस्ट डिपार्टमेंट, उसके अलावा W W F India, International Rhino Foundation और US Fish and Wildlife Services. तो ये चार संस्था ऐसी हैं जो I R V twenty twenty के पीछे, उसके इम्प्लीमेंटेशन के पीछे इन्वॉल्व हैं। इसके तहत हम लोग कोशिश कर रहे हैं कि कम से कम 3000 ग्रेट वन हॉर्न्ड राइनोसोरस की पॉपुलेशन कर पाएँ सेवन प्रोटेक्टेड एरियाज में, आ, वो भी आसाम के 2020 तक। इसमें जो 2020 वर्ड है ये इसका टारगेट ईयर है, यानी हमको 2020 तक इंडियन राइनोज की पॉपुलेशन 3000 तक पहुंचानी है over seven protected areas in Assam. तो ये चीज़ आप ध्यान रखिएगा। इसी प्रोजेक्ट के तहत हम लोग ट्रांसलोकेशन पे भी फोकस करते हैं। तो इसमें हम लोग काजीरंगा नेशनल पार्क और पोबिदारा, पोबितोरा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी से राइनोज को अलग-अलग जगह ट्रांसलोकेट करेंगे, जैसे कि मानस नेशनल पार्क, जैसे बुरा चपोरी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, जैसे लाओखोवा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, जैसे दिब्रू साइखोवा नेशनल पार्क। तो इस तरीके की ट्रांसलोकेशन की भी यहाँ पे प्रोविजन रखे गए हैं। फिर हम देखते हैं यहाँ पे Great Indian Bustard जो कि राजस्थान का स्टेट बर्ड है, इसकी पॉपुलेशन में डिक्लाइन देखा गया है। क्योंकि पॉपुलेशन में डिक्लाइन देखा जा रहा है, इसी वजह से Ministry of Environment Forest and Climate Change ने एक प्रोजेक्ट की शुरुआत की है जिसमें 33 करोड़ रुपए निकाल के अलग रखे गए हैं Great Indian Bustard के प्रोटेक्शन के लिए, उसके संरक्षण के लिए। अगर इंडिया की बात करें तो भारत में सिर्फ 130 ही ऐसे पक्षी बचे हुए हैं। और आपको ये भी याद रखना चाहिए कि जो पक्षी है ये एंडेमिक टू इंडिया है, यानी ये सिर्फ इंडियन सब कॉन्टिनेंट में ही आपको मिलेगा। और इंडिया में मैं बात करूं तो सेंट्रल इंडिया में मिलेगा, वेस्टर्न इंडिया में मिलेगा और ईस्टर्न पाकिस्तान में मिलेगा। तो अगर मैप पे आपको याद दिलाऊं तो देखिए ये है सेंट्रल इंडिया, यहाँ पे मिलेगा, ये वेस्टर्न इंडिया इस तरफ मिलेगा और ईस्टर्न पाकिस्तान भी इस तरफ मिलेगा। और जैसे मैंने बताया राजस्थान का ये स्टेट बर्ड है, लेकिन समस्या तब आती है जब आप फिगर्स पे नज़र डालते हैं, 130 बचे हैं सिर्फ ये पक्षी भारत में। अब डिक्लाइन क्यों रहे हैं? सबसे पहले डिक्लाइन की वजह हंटिंग, पोचिंग, उसके अलावा जो इनका घर है, जो हैबिटेट है, उसका इरोजन हो रहा है। ग्रीनिंग प्रोजेक्ट भी इसकी एक डिक्लाइन की वजह है, यानी इसके जो पक्षी है इसके रहने की क्या जगह होती है, ये जनरली ग्रासलैंड्स में रहता है। पर अभी क्या हो रहा है, हम लोग हर जगह ग्रीनरी लाने के लिए आतुर हैं। हम लोग सोच रहे हैं जितना ही ग्रीन हो सके उतना ग्रीन कर दो, पर ये जो ग्रीनिंग प्रोजेक्ट्स हैं इसमें समस्या ये हो रही है कि इनके ग्रासलैंड्स डिस्ट्रॉय हो रहे हैं। उसके अलावा हर जगह एग्रीकल्चर किया जा रहा है प्रमोट, तो उसमें ऐसा हो रहा है कि कई सारे जो ग्रासलैंड्स हैं उनको फार्मलैंड्स में कन्वर्ट किया जा रहा है, वहाँ पे फार्म बन रहे हैं। उसके अलावा जो आ, कई जगह पे ऐसा हो रहा है कि इंडस्ट्री स्थापित की जा रही है तो वहाँ से भी इसका हैबिटेट जा रहा है। बेसिकली मैंने जो अलग अलग आपको तीन चार चीज़ें बताई, ये सबकी सब आएंगी हैबिटेट डिस्ट्रक्शन में। तो आप एग्जाम में सिर्फ हैबिटेट डिस्ट्रक्शन लिख के आइएगा तो आपका काम चल जाएगा। उसके अलावा कई बार ये एक्सीडेंट का शिकार होते हैं, एक्सीडेंट की वजह से भी इनकी पॉपुलेशन डिक्लाइन हो रही है। और एक जो फ्री रेंजिंग डॉग्स है, यानी कुत्ते जो हैं वो इनको भाग के पकड़ लेते हैं, मार डालते हैं, उस वजह से भी इनकी पॉपुलेशन डिक्लाइन हो रही है। और अभी रिसेंट अगर हम देखें तो रिसेंट टाइम्स में क्या हो रहा है, जो विंड टर्बाइंस लगी हैं या जो पावर ट्रांसमिशन लाइंस लगी हैं, उससे टकराने की वजह से भी बहुत सारे Great Indian bustards की मृत्यु हो रही है। तो क्या हम इनको बचाने के लिए कोई एफर्ट्स नहीं ले रहे? तो ऐसा नहीं है, हम एफर्ट्स भी ले रहे हैं। सबसे पहले हमने वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट के तहत, जो कि 1972 का एक्ट है, इनको शेड्यूल वन में रख रखा है, जिसमें इनकी पोचिंग और हंटिंग एक क्रिमिनल ऑफेंस है। अगर आप ऐसा करते हुए पाए गए तो आपको सज़ा होगी यहाँ पे। उसके अलावा आईयूसीएन ने इसको क्रिटिकली एंडेंजर्ड की कैटेगरी में रखा है। आईयूसीएन की एक रेड बुक आती है, रेड डेटा बुक, जहाँ पे वो अलग अलग कैटेगरीज में क्लासीफाई करता है अलग अलग प्रजातियों को, ये देखते हुए कि उनकी अभी जनसंख्या कैसी है। अगर वो एकदम से फॉल हो रही है तो वो एंडेंजर्ड या फिर क्रिटिकली एंडेंजर्ड या वल्नरेबल या फिर एक्सटिंक्ट, इस तरीके से वो घोषित करता है। तो दोस्तों यहाँ पे आईयूसीएन ने इसको क्रिटिकली एंडेंजर्ड कर रखा है। इसका तात्पर्य ये है कि इसको बहुत ज़्यादा अभी प्रोटेक्शन की ज़रूरत है, कंजर्वेशन की ज़रूरत है। फिर जैसा मैंने बताया राजस्थान की स्टेट बर्ड है, राजस्थान ने भी इसके लिए प्रोजेक्ट चला रखे हैं। इसमें प्रोजेक्ट का नाम है प्रोजेक्ट गोडावन। ये इसको कंजर्व करने के लिए प्रोजेक्ट है। कहाँ पे कंजर्व किया जा रहा है? डेजर्ट नेशनल पार्क में, जो जैसलमेर में पड़ता है। तो ये कुछ कंजर्वेशन एफर्ट्स हैं। अगर एग्जाम में आप मेंशन करना चाहें तो इन तीनों में से कोई भी बात मेंशन कर सकते हैं। फिर हम चलते हैं अपने अगले टॉपिक पे, earth overshoot day. Earth overshoot day क्या है? देखिए, जब भी मानव का कंजम्पशन यानी ह्यूमन का जो कंजम्पशन हो रहा है नेचुरल रिसोर्सेज का, वो ज़्यादा हो जाता है एज कंपेयर टू अर्थ की रीजनरेटिंग कैपेसिटी किसी भी पर्टिकुलर ईयर में, तो उस पर्टिकुलर डे को आप कहते हैं Earth overshoot Day. यानी आपने इतना रेकलेसली सभी रिसोर्सेज को एक्सप्लॉइट किया है कि अर्थ की रीजनरेटिंग कैपेसिटी पीछे चली गई है। अब वो इतनी जल्दी उगा नहीं सकता जितनी जल्दी आप खा रहे हैं, जितनी जल्दी आप कंज्यूम कर रहे हैं। यानी अगर मैं दूसरी भाषा में कहूँ तो ये वो दिन है जब पूरे विश्व ने जो भी नेचुरल रिसोर्सेज मौजूद थी उन सबको कंज्यूम कर लिया है उस पर्टिकुलर ईयर में। तो अब अर्थ की रीजनरेटिंग कैपेसिटी आपसे पीछे रह गई है। इसको कैलकुलेट किया जाता है ग्लोबल फुटप्रिंट द्वारा।
और उसके साथ यहाँ पे डब्ल्यू डब्ल्यू एफ भी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। ग्लोबल फुटप्रिंट है जो कि एक नेटवर्क है, वो ये देखता है कि ह्यूमन एक्टिविटीज़ अपने पीछे कितने फुटप्रिंट छोड़ रही है, यानी आप आ, कितना पॉल्यूशन फैला रहे हैं, कितनी तेज़ रिसोर्सेज को इस्तेमाल कर रहे हैं कि आप इस तरीके पे अर्थ के रिसोर्सेज को लेके आ रहे हैं जब वो रीजनरेट करने की कैपेसिटी में पीछे रह गया है। इस साल ये जुलाई 29 को हुआ था, अभी तक का सबसे अर्लीस्ट हुआ है, यानी अभी तक में देखिए ये उस दिन पड़ता है जब मान लीजिए पूरे साल में आपने सारी रिसोर्सेज ख़त्म कर दी और अर्थ अब रीजनरेट करने में पीछे रह गया है। अब उसको वक्त चाहिए कि वो सारी रिसोर्सेज वापस रीजनरेट कर ले। अब ये जितना आगे सरकता जाएगा यानी उतना ही जल्दी आपने सारी रिसोर्सेज यूज़ अप कर ली। इस बार ये सबसे जल्दी सरक गया है, यानी शुरू <coughs> माफ़ करिएगा, यानी 2019 में शुरुआत के पाँच से छः महीने में ही हमने सारी रिसोर्सेज यूज़ अप कर ली और आगे के जो छः महीने हैं उसमें अब अर्थ को रीजनरेशन माफ़ कीजिएगा, रीजनरेटिंग कैपेसिटी में ह्यूमन कंजम्पशन के पीछे ही रहना पड़ेगा। जितना जल्दी ये आप टाइमलाइन पर सरकाते जाएंगे, ये दिखता जाएगा कि आप कितनी जल्दी रिसोर्सेज को एक्सप्लॉइट कर रहे हैं। ये बिल्कुल सस्टेनेबल डेवलपमेंट के विरुद्ध है, क्योंकि आप जितनी जल्दी जल्दी रिसोर्सेज ख़त्म कर रहे कर रहे हैं तो वो रिसोर्सेज फ्यूचर जनरेशन के लिए तो कहाँ बचेंगी। हमको यहाँ पे ध्यान देना चाहिए कि इस वाले डे को उधर सरकाया जाए, यानी हम लोग बड़े सोच समझ के हर एक रिसोर्स को इस्तेमाल कर रहे हैं। हम लोग ये जानते हैं कि अर्थ जो है उसकी रीजनरेटिंग कैपेसिटी एक लिमिटेड है, उस क्षमता को ध्यान में रखते हुए ही हमको सारी रिसोर्सेज का इस्तेमाल करना चाहिए। अगर हम बात करें तो 1987 से जो Earth overshoot Day है ये कैलेंडर में आगे ही सरकता जा रहा है, यानी कभी ऐसा नहीं हो रहा कि इसको पीछे सरकाया जाए। इसका तात्पर्य यह है कि लगातार जो है लोग बहुत तेज़ी से सारी नेचुरल रिसोर्सेज कंज्यूम कर रहे हैं, अर्थ उसको इतना जनरेट नहीं कर पा रहे जितनी तेज़ लोग कंज्यूम कर ले रहे हैं। फिर हम चलते हैं अपने अगले टॉपिक पे। यहाँ पे हम पढ़ेंगे एक deep ocean mission के लिए सेंटर विचार कर रहा है और टारगेट्स रखे गए थे अक्टूबर 2019 तक, यानी अक्टूबर 2019 तक केंद्र deep ocean mission launch कर देगा। इसमें होगा क्या, देखिए डीप ओशियंस जो होते हैं वहाँ पे जनरली क्या होता है, कोई भी व्यक्ति या कोई भी इक्विपमेंट रिसर्च के तौर पे जाना बहुत मुश्किल है। देखिए दोस्तों, अगर हम समुद्र की सतह की बात करेंगे तो सतह कुछ ऐसी है, यहाँ पे तो थोड़ी शैलो है, यानी बहुत ज़्यादा गहरी नहीं है। फिर उसके बाद एकदम से ऐसा स्टीप आता है जिसके बाद ये बहुत गहरी हो जाती है और फिर ऑलमोस्ट ये एक जैसी चलती है। तो ये जो है ये होता है हमारा डीप ओशन। डीप ओशन में जनरली लोग नहीं जा पाते मिनरल्स को एक्सप्लोर करने। हम लोग कॉन्टिनेंटल शेल्फ या फिर कम गहराई वाले एरियाज से तो यहाँ पे एक्सप्लोर कर लाते हैं, लेकिन डीप ओशन में एक्सप्लोर करना मुश्किल है। सेंटर यहाँ पे चाह रहा है कि हमारी पिछहत्तर हज़ार स्क्वायर किलोमीटर का एरिया इंटरनेशनल वाटर्स का अभी तक अनटैप्ड है, अनएक्सप्लोर्ड है। तो उसके जो मिनरल रिसोर्सेज हैं उसको एक्सप्लोर करने के लिए, उसको हार्नेस करने के लिए हमने deep ocean mission तैयार किया है। इस मिशन के तहत हम लोग क्या करेंगे, हम लोग ओशियन की डेप्थ तक जाएंगे, यानी ओशियन की गहराई तक जाके डीप सी माइनिंग की पॉसिबिलिटीज़ देखेंगे। उसके अलावा climate change में ओशियन किस तरीके से अफेक्ट होता है, उसके अलावा अंडर वाटर व्हीकल जा सकते हैं क्या, ये सब बातों पे हम लोग यहाँ पे एक्सप्लोर करेंगे। ये मिशन जो है ये एक प्रपोजल है, जैसे कि हमने स्पेस एक्सप्लोरेशन किया है आज तक इसरो द्वारा, वैसे ही हम लोग ओशियन को भी एक्सप्लोर करना चाहिए। हम लोग यहाँ पे टेक्नोलॉजी पे फोकस करेंगे, डीप सी माइनिंग देखेंगे, अंडर वाटर व्हीकल जा सकते हैं क्या, अंडर वाटर रोबोटिक्स का क्या यहाँ पे स्कोप है, ocean climate change advisory, advisory services और ऐसी ही काफ़ी सारी सर्विसेज या काफ़ी पॉसिबिलिटी जो कि deep ocean से कनेक्टेड है उनको हम यहाँ पे स्टडी करेंगे। इसके अंदर दो की प्रोजेक्ट प्लान किए गए हैं। जो दो प्रोजेक्ट हैं वो है एक तो डीसैलिनेशन प्लांट और एक सबमर्सिबल व्हीकल। जो डीसैलिनेशन प्लांट है इसको पावर किया जाएगा टाइडल एनर्जी के थ्रू, और जो सबमर्सिबल व्हीकल है ये कम से कम 6000 मीटर की गहराई तक जाके ओशियन को एक्सप्लोर कर सकेगा। तो ये दो इसके अंदर की प्रोजेक्ट्स बनाए गए हैं। अब बात है कि हम लोग पिछहत्तर हज़ार स्क्वायर किलोमीटर्स की ही क्यों बात कर रहे हैं, तो दोस्तों इंडिया को अलॉट किए गए हैं पिछहत्तर हज़ार square kilometres central Indian ocean basin में संयुक्त राष्ट्र की सी बेड अथॉरिटी द्वारा। लेकिन ये जो पिछहत्तर हज़ार स्क्वायर किलोमीटर्स हैं ये इतने deep ocean में पड़ते हैं कि हम इसको एक्सप्लोर अभी तक नहीं कर पाए हैं। यहाँ पे पीएमएन उम्मीद है कि काफ़ी मात्रा में मौजूद है, यानी कि पॉलीमेटालिक नोड्यूल्स यहाँ पे अच्छी मात्रा में मौजूद है, और इसीलिए यूएन सीबेड अथॉरिटी ने हमें इसी को एक्सप्लोर करने के लिए ये पिछहत्तर हज़ार किलोमीटर्स, यानी पिछहत्तर हज़ार स्क्वायर किलोमीटर्स अलॉट किए हैं। जो सेंट्रल इंडियन ओशन बेसिन है, ऐसा माना जाता है कि वहाँ पे कई चीज़ों की मात्रा काफ़ी ज़्यादा अच्छी है, जैसे कि आयरन, मैग्नीज, निकल और कोबाल्ट। तो इसी वजह से ये सब एक्सट्रैक्ट करने के लिए हमें ये चीज़ अलॉट की गई है, लेकिन हमारे पास वो टेक्नोलॉजी नहीं है जो हम इतने deep ocean तक जाके ये सब एक्सट्रैक्ट कर पाएँ। अब एक चीज़ और समझ लेते हैं, ये जो हम पॉलीमेटालिक, अ, नोड्यूल्स की बात कर रहे हैं ये क्या है? तो ये आलू के शेप के नोड्यूल्स हैं जिसमें अलग-अलग एलिमेंट्स की मौजूदगी पाई गई है, जैसे कि manganese, cobalt, nickel, iron, lead, cadmium और इस तरीके के और भी काफ़ी सारे एलिमेंट्स यहाँ पे पाए गए हैं। तो इन्हीं पीएमएन को अगर आप एक्सट्रैक्ट कर लाएंगे तो आप कितने सारे एलिमेंट्स यहाँ पे एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं। और इसी सबको देखते हुए deep ocean mission launch किया है, जो पिछहत्तर हज़ार स्क्वायर किलोमीटर्स का एरिया हमको अलॉट हुआ है, हम उसमें एक्सप्लोरेशन कर सकें। अब जो हमारा अगला टॉपिक है, ये इसमें हम रिपोर्ट के बारे में पढ़ेंगे। एक, एक special report है climate change पे और land पे।
अभी आईपीसीसी ने एक रिपोर्ट रिलीज की है जिसका टाइटल है special report on climate change and land. पहली बार आईपीसीसी ने एक ऐसी रिपोर्ट जारी की है जो सिर्फ और सिर्फ लैंड सेक्टर पे फोकस करती हो और उसके कोई यहाँ पे फोकस नहीं है। तो क्योंकि ये पहली बार है, ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती है। आईपीसीसी ने और भी रिपोर्ट्स रिलीज की हैं, जैसे कि सेकंड special report वो रिलीज करने वाला है अभी सितंबर में एक्सपेक्टेड था ओशियन और क्रायोस्फीयर पे। उसके अलावा आईपीसीसी ने एक special report release की थी ग्लोबल वार्मिंग के ऊपर, जहां पे बताया था कि डेढ़ डिग्री सेल्सियस जो टेम्परेचर हमको रोक के रखना था उसके अभी क्या स्टेटस है। ये जो रिपोर्ट है ये क्या करती है, ये climate change और land use के बीच में क्या रिलेशन है इस चीज़ को दिखाती है। यानी रिपोर्ट फोकस करती है कई सारी ऐसी एक्टिविटीज़ हम लोग कैरी आउट करते हैं जिसकी वजह से ग्लोबल वार्मिंग बढ़ रही है, जिसकी वजह से climate change बढ़ रहा है। और साथ साथ ये बताती है कैसे लैंड के अलग अलग यूजेस से, जैसे कि एग्रीकल्चर पर्पस के लिए यूज़ करना है, जैसे कि इंडस्ट्री के लिए यूज़ करना है, जैसे कि फॉरेस्ट्री, कैटल, लाइवस्टॉक के लिए यूज़ करना है। तो इन अलग अलग तरीकों के land use से किस तरीके से हम ग्रीन हाउस गैस के कंट्रीब्यूशन को बढ़ा रहे हैं। तो यानी land use के अलग अलग फैक्टर्स जो हैं वो climate change को किसी तरीके से ट्रिगर कर रहे हैं, ये इस रिपोर्ट में देखा गया है। रिपोर्ट की जो समरी है उसके तहत ये बात हमारे सामने आई है कि बहुत सारी ऐसी एक्टिविटीज़ हुए हैं होती हैं जिसके तहत हम लोग डेजर्टिफिकेशन रोकने की तो कोशिश करते हैं, लेकिन साथ साथ ही हम climate change के अडेप्शन और मिटिगेशन के भी साथ जुड़ जाते हैं। तो यानी कैसे एक जो आपका एक्शन है वो दो और चीज़ों को ट्रिगर कर रहा है, climate change से आपका बचाव कर रहा है और climate change को ख़त्म करने भी हेल्प कर रहा है। साथ साथ बायोडाइवर्सिटी का जो लॉस हो रहा है उसको भी यहाँ पे ख़त्म कर रहा है। अब दोस्तों हम लोग बात करेंगे किस तरीके से land use जो है वो climate change को ट्रिगर कर सकता है और environment को नुकसान पहुंचा सकता है। देखिए एक बात यहाँ पे ये सामने आती है कि अगर एक्सट्रीम हीट होगी यानी बहुत ज़्यादा गर्मी पड़ेगी तो पौधों में फोटोसिंथेसिस कम होगा, साथ में लीव्स की ग्रोथ रेट भी कम होगी। तो ऐसे एरियाज, ऐसे लैंड जहाँ पे पेड़ पौधे ज़्यादा नहीं होते, वेजिटेशन कम होता है, लैंड भी डिग्रेड हो जाता है, क्योंकि जो वेजिटेशन है वो जो वेजिटेशन है वो एक सेफ गार्ड की तरह एक्ट करता है, एक छतरी की तरह एक्ट करता है जो लैंड को डिग्रेड होने से बचाता है। तो इस तरीके से climate change और लैंड रिलेटेड है। उसके अलावा अगर ज़्यादा एरिडिटी हो गई यानी ह्यूमिडिटी की मात्रा बहुत कम हो गई, एकदम ड्राइनेस हो गई है, तो लैंड जो है वो डेजर्टिफिकेशन की तरफ जाने लगता है, क्योंकि जो सॉइल है उसका मॉइस्चर छिन जाता है। तो इस तरीके से काफ़ी सारे कनेक्ट किए हैं यहाँ पे climate change और लैंड दोनों के कंपैरिजन में। यहाँ पे बताया गया है कि अगर हम सस्टेनेबल लैंड का मैनेजमेंट करें, सस्टेनेबल फॉरेस्ट का मैनेजमेंट करें, तो लैंड डिग्रेडेशन से हम बचा सकते हैं। अगर हम क्लाइमेट मिटिगेशन और क्लाइमेट अडेप्टेशन के मेजर्स को बाद में अप्लाई करेंगे, यानी अगर आप इसको नज़रअंदाज करते रहेंगे तो climate change की वजह से लैंड जो है वो डिग्रेड होगा, उस पर नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ेंगे।
अभी रिसेंटली क्या हुआ है, ministry of new and renewable energy ने Ocean energy को रिन्यूएबल एनर्जी के तौर पे डिक्लेयर कर दिया है। इंपॉर्टेंट पॉइंट है बहुत ज़्यादा आपके एग्जाम के पर्सपेक्टिव से। ओशियन थर्मल एनर्जी कन्वर्जन का थ्योरेटिकली अगर पोटेंशियल देखें तो एक लाख अस्सी हज़ार मेगावाट है भारत में, अगर हम कुछ टेक्नोलॉजिकल इवोल्यूशन कर दें तो। टाइडल एनर्जी से जो आइडेंटिफाई किया गया है पोटेंशियल वो है करीब 12,455 मेगावाट, और जो पोटेंशियल इसके लिए रीजन्स आइडेंटिफाई किए गए हैं वो है खंबात और कच्छ का रीजन, उसके अलावा लार्ज बैकवाटर्स का रीजन जहाँ पे बैरेज टेक्नोलॉजी काफ़ी अच्छे से इस्तेमाल की जा सकती है। तो अगर टोटल आप थ्योरेटिकल पोटेंशियल देखेंगे वेव एनर्जी का, तो इंडिया की बड़ी कोस्ट लाइन को देखते हुए वो करीब चालीस हज़ार मेगावाट बैठेगा। तो इसीलिए ministry of new and renewable energy ने सभी स्टेक होल्डर्स को कहा है कि जो भी एनर्जी प्रोड्यूस होगी ओशियन की मदद से, भले ही टाइडल एनर्जी हो, वेव एनर्जी हो, ओशियन थर्मल एनर्जी हो, उन सभी को रिन्यूएबल एनर्जी के तौर पे कंसिडर किया जाए और इन सबको एलिजिबल होना पड़ेगा for meeting non solar renewable purchase obligations. अब हमको पहले ये जानना जरूरी है ये रिन्यूएबल परचेज ऑब्लिगेशन क्या होते हैं। ये जैसे कि इनका नाम बताता है रिन्यूएबल परचेज ऑब्लिगेशन, ये एक तरीके के एग्रीमेंट है, एक ऑब्लिगेशन है जो लगते हैं स्टेट इलेक्ट्रिक रेगुलेटरी कमीशंस पे। इस ऑब्लिगेशन के तहत इन लोगों को कुछ percentage of power renewable energy sources से लेनी ही पड़ेगी। तो यानी कुछ परसेंटेज ऑफ पावर आपको वहाँ से लेनी पड़ेगी जहाँ पे रिन्यूएबल एनर्जी सोर्स हो। पूरी पावर आप बाकी फॉसिल फ्यूल्स या नॉन रिन्यूएबल एनर्जी सोर्स से नहीं लेंगे। ये एक ऑब्लिगेशन लगाती है स्टेट इलेक्ट्रिसिटी रेगुलेटरी कमीशन के ऊपर। तो अब अगर Ocean energy को हम लोगों ने रिन्यूएबल एनर्जी के तौर पे कंसिडर कर लिया गया है तो इससे ये होगा कि ये जो रिन्यूएबल परचेज ऑब्लिगेशन है वो Ocean energy पे भी अप्लाई होंगे। यानी Ocean energy से जो भी रिन्यूएबल एनर्जी जनरेट होगी उसमें से कुछ परसेंटेज आपको खरीदना पड़ेगा एज एनर्जी इन ऑब्लिगेशंस के तहत। Ocean energy जो है वो अभी तक अंडर यूटिलाइज्ड है, इसको एक्सप्लॉइट करना ज़रूरी है। कुछ एक हमको टेक्नोलॉजी की ज़रूरत है जिसके तहत हम लोग wave, tidal, current energy, ocean thermal energy को एक्सप्लॉइट कर सकें और उनको पूरी तरीके से हार्नेस कर सकें। अगर हम लोग Ocean energy की बात करें तो ये कई हिस्सों में डिवाइडेड है। जैसे Ocean energy में ही आती है एक टाइडल एनर्जी। टाइड साइकिल क्या होता है, हर 12 घंटे में अकर होती है, यानी हाई टाइड, फिर लो टाइड, फिर हाई टाइड, फिर लो टाइड। तो हर हाई टाइड 12 घंटे में आती है और हर लो टाइड 12 घंटे में आती है। यानी पहले आएगी हाई टाइड, उसके 6 घंटे बाद आती है लो टाइड, फिर आती है हाई टाइड और फिर उसके 6 घंटे बाद आती है लो टाइड। तो ये जो है इसमें होता क्या है, देखिए, जो अगर लो टाइड की बात करूं तो लो टाइड में जो पानी का लेवल है, अगर ये यहाँ पे है तो हाई टाइड के समय ये पानी का लेवल बढ़ जाता है, यानी पानी यहाँ कहीं आ जाता है। तो इतना जो इंक्रीज होता है ये होता है हाई टाइड में। तो इस इंक्रीज की वजह से हम लोग अगर टरबाइन लगा के एनर्जी को हार्नेस कर ले, टरबाइन को रोटेट कर दें, तो यहाँ पे बहुत सारी एनर्जी हम इससे जनरेट कर सकते हैं। Gulf of Cambay, Gulf of Kutch Gujarat में आइडियल लोकेशन की तरह काम करेंगे।
उसके अलावा Ocean energy का एक पार्ट है वेव एनर्जी। ओशन की जो वेव्स आती हैं उनमें भी बहुत क्षमता है, अगर वो आ, हम लोग कैसे टेक्नोलॉजी की मदद से हार्नेस कर लें, एक टरबाइन लगा के टरबाइन घुमा दें, तो यहाँ से भी एनर्जी जनरेट करवा सकते हैं हम लोग। फिर है एक करंट एनर्जी, जो ओशन करंट्स चलते रहते हैं, जो कि आप पढ़ते हैं हॉट करंट, कोल्ड करंट, उनमें भी इतनी क्षमता है कि वो एनर्जी जनरेट करवा सकते हैं। उसके अलावा ओशियन थर्मल एनर्जी, देखिए ओशन में ये होता है कि जो डिफरेंस है टेम्परेचर का वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाता है डेप्थ के साथ, और इस टेम्परेचर डिफरेंस का ही फ़ायदा उठा के हम यहाँ से भी एनर्जी जनरेट कर सकते हैं। तो Ocean energy में देखिए इतनी सारी चीज़ें छुपी हैं, अगर हमको सही टेक्नोलॉजी मिल जाए तो हम यहाँ से बहुत सारी पावर जनरेट कर सकते हैं। अब हम लोग चलते हैं अगली स्कीम की तरफ। यहाँ पे हम लोग कुसुम स्कीम के बारे में पढ़ेंगे। Kisan Urja Suraksha evam utthaan mahabhiyan, ये है फुल फॉर्म किसान कुसुम स्कीम का। किसान के ऊपर फोकस करती है और ऊर्जा के ऊपर फोकस करते हैं। ये जो स्कीम है इसके तहत सरकार क्या कर रही है, सरकार कोशिश कर रही है कैसे किसानों के बीच में सोलर एनर्जी के यूज़ को प्रमोट किया जा सके। ये बेसिकली एक सोलर पावर प्रोडक्शन को प्रमोट करने वाली स्कीम है जो कि डिसेंट्रलाइज्ड तौर पे इस पर्टिकुलर प्रोडक्शन को प्रमोट करती है। तो अभी न्यूज़ में इसीलिए है क्योंकि ministry of new and renewable energy ने कुछ ऑपरेशनल गाइडलाइंस इशू की थी इसके इम्प्लीमेंटेशन के लिए, जिसके तहत सोलर एनर्जी हम लोग ज़्यादा से ज़्यादा एरिया तक पहुंचा पाएँ। हमने अपने इंटेंडेड नेशनली डिटरमाइंड कंट्रीब्यूशन में ये बात कमिट की है कि हम इंक्रीज करने वाले हैं हमारी share of electric power non fossil fuel sources से करीब 40% तक 2030 आते आते। यानी जो अभी हमारी इलेक्ट्रिसिटी आ रही है ये हम फॉसिल फ्यूल्स को जला के इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस कर रहे हैं, पर हम आईएनडीसी के तहत ये बात कह चुके हैं कि अब हम लोग ये फॉसिल फ्यूल्स पे डिपेंडेंस छोड़ के रिन्यूएबल एनर्जी पे फोकस करेंगे और हमको नॉन फॉसिल फ्यूल सोर्सेज से इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करनी है 40% तक 2030 आने तक। उसके अलावा हमारे खुद के सोलर पावर जनरेशन के टारगेट्स हैं जो कि है 100 गीगावाट सोलर पावर जनरेशन 2022 तक। ये हमने NAPCC के तहत किया है। तो अगर कुसुम स्कीम के तहत हम लोग सोलर एनर्जी को प्रमोट करेंगे तो हम आईएनडीसी को भी मीट कर पाएंगे और खुद के टारगेट्स को भी मीट कर पाएंगे। यहाँ पे फोकस करते हैं हम पंप के सोलराइजेशन पे, जिससे कि हम डिपेंडेंस को कम कर सकें कन्वेंशनल सोर्सेज ऑफ एनर्जी के ऊपर अगर पंप चलाने की बात करें तो। तो इससे होगा क्या, अगर हम ये चीज़ करेंगे तो सरकार का भी जो सब्सिडी बर्डन है वो कुछ हद तक कम हो जाएगा, क्योंकि हम लोग सोलर एनर्जी को यहाँ प्रमोट कर रहे हैं। तो इससे आईएनडीसी भी हमारा मिल जाएगा। दूसरी बात, हमारे खुद के NAPCC के तहत तय किए गए टारगेट्स हम मीट कर लेंगे। उसके अलावा जो पंप खरीदने को डिस्कॉम से और जो उसको ऑपरेट करने को सरकार सब्सिडी प्रोवाइड करती है, उस सब्सिडी में भी गिरावट आएगी। जो कुसुम स्कीम है उसको फरवरी 2019 में लॉन्च किया गया था और जैसे मैंने आपको बताया इसमें डिसेंट्रलाइज्ड रिन्यूएबल एनर्जी प्लांट के ऊपर फोकस कर रहे हैं, सोलर एग्रीकल्चर वाटर पंप्स के ऊपर फोकस कर रहे हैं और solarisation of existing grid connected agriculture pumps, यानी जो पंप है उसके पास हर तरीके से हम लोग सोलर एनर्जी पहुंचाने की कोशिश कर रहे हैं, जिसके तहत हमारे बहुत सारे एम एक साथ फुलफिल हो जाएंगे। अगर कुसुम स्कीम की हम लोग बात करें तो सबसे पहले ये प्रोवाइड करती है एनर्जी सिक्योरिटी, फाइनेंशियल और वाटर सिक्योरिटी के साथ फार्मर्स को, क्योंकि एनर्जी यहाँ पे हम लोग सोलर इस्तेमाल कर रहे हैं। उसके तहत हम लोग पंप चलवाएंगे तो पंप से वाटर भी आएगा और साथ में यहाँ पे सरकार बहुत हेल्प करेगी फार्मर्स को परचेज करने में, तो उनकी फाइनेंशियल सिक्योरिटी भी अचीव होगी। सोलर पावर अगर फार्म्स में बनेगी तो उससे क्लीन एनर्जी का प्रमोशन होगा और डीजल वाटर पंप्स हम लोग रिप्लेस कर देंगे क्लीन एनर्जी पंप के साथ। टारगेट है इसमें कि हम लोग डिसेंट्रलाइज सोलर पावर कैपेसिटी 25,750 मेगावाट की 2022 तक जनरेट कर देंगे। फिर हम चलते हैं Gogabeel पे। बेसिकली हुआ क्या है, अभी Gogabeel को डिक्लेयर कर दिया है बिहार का पहला कम्युनिटी रिजर्व। अब यहाँ पे दो बातें सीखने वाली हैं, एक तो Gogabeel क्या है, दूसरा कम्युनिटी रिजर्व क्या है। तो Gogabeel क्या है, एक ऑक्सबो लेक है। ऑक्सबो लेक से क्या तात्पर्य है मेरा, देखिए नदी जब इस तरीके से चलती है इसको हम कहते हैं नदी का मियांडरिंग। ये इस तरीके से आप लिखेंगे नदी की मियांडरिंग, यानी नदी इस तरीके से झूल झूल के चलती है। तो होता क्या है, इस तरीके से चलते चलते एक समय ऐसा आता है जब सेडिमेंट वो डिपॉजिट कर रही है और सेडिमेंट डिपॉजिट करने की वजह से इसका जो कोर्स है वो ऐसे सीधा हो जाता है, यानी इस तरीके से अब नदी चलने लगी और ये जो इधर रह गया ये आधी कटी हुई लेक रह जाती है जो कि ऑक्स के बो जैसी लगती है, तो इसको बोला जाता है ऑक्स बो लेक। यानी अभी आपको चित्र कुछ इस तरीके से देखने को मिलेगा, यहाँ पे जो है इस तरीके से एक लेक रह जाएगी और बाकी नदी ऐसे सीधे चली जाएगी, बीच में इसकी मिट्टी आ जाएगी। तो जो ये वाली चीज़ है इसको बोलते हैं हम लोग ऑक्स बो लेक। और Gogabeel भी एक ऑक्स बो लेक है बिहार के कटिहार जिले की। ये किस रिवर से बनी है, एक तो महानंदा और खांकड़ नॉर्थ में और गंगा साउथ में, इन दोनों, इन तीनों के मिलन से ये बना है। इसमें कुछ इंपॉर्टेंट स्पीशीज भी पड़ती हैं जो आप यहाँ पे देख सकते हैं। अब इंपॉर्टेंट है कि कम्युनिटी रिजर्व क्या होता है। ये एक ऐसे कैटेगरी है प्रोटेक्टेड एरिया की जिसमें कम्युनिटी के पास सारा अधिकार होता है और वो उस पर्टिकुलर एरिया को प्रोटेक्ट करती है। इसको इंट्रोड्यूस किया गया था wild life protection amendment act 2002 के तहत, यानी डब्ल्यू पी ए में एक अमेंडमेंट आया था वर्ष 2002 में, उसके तहत इस पर्टिकुलर कॉन्सेप्ट को इंट्रोड्यूस किया गया था। यहाँ पे लोग रहते हैं, बफर जोन की तरह ये चीज़ एक्ट करती है और लोग इसका खुद ध्यान रखते हैं। ये नेशनल पार्क्स के बीच में, वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के बीच में, रिजर्व्ड या प्रोटेक्टेड फॉरेस्ट के बीच में बनती है। सरकार यानी राज्य सरकार जब एक बार केंद्र सरकार से कंसल्ट कर लेती है और वहाँ की लोकल कम्युनिटी से कंसल्ट कर लेती है तो उस एरिया को या तो कम्युनिटी या फिर कंजर्वेशन रिजर्व डिक्लेयर कर सकती है। अब दो चीज़ें आपको सीखनी है, एक कंजर्वेशन और एक कम्युनिटी रिजर्व। तो दोस्तों कम्युनिटी रिजर्व में तो पूरा अधिकार दे दिया जाता है लोकल कम्युनिटीज़ को और वो उस पर्टिकुलर एरिया की देखभाल करते हैं, उसका संरक्षण करते हैं। कंजर्वेशन रिजर्व में स्टेट गवर्नमेंट के पास होती है पावर और वो ज़्यादातर ऐसा होता है कि अनइनहेबिटेड होती है, लेकिन कम्युनिटी की जैसे मैंने बात की तो वहाँ पे वो कम्युनिटी रहती भी है और उस वाले रिजर्व का वो ध्यान भी रखती है। तो अगर मैं कम्युनिटी की बात करूँ तो इनहेबिटेड एरिया है, लेकिन कंजर्वेशन रिजर्व्स अनइनहेबिटेड एरिया होता है। स्टेट गवर्नमेंट मैंने आपको बता दिया केंद्र सरकार के साथ कंसल्ट करती है, लोकल कम्युनिटी के साथ बातचीत करती है और फिर किसी भी एरिया को सामुदायिक रिजर्व या कम्युनिटी रिजर्व डिक्लेयर किया जा सकता है। अभी 127 कम्युनिटी रिजर्व हैं भारत में और सबसे ज़्यादा मेघालय के राज्य में है। अब हम चलते हैं अपने अगले टॉपिक की ओर। यहाँ पे हम लोग single use plastic के बारे में बात करेंगे। भारत ने, सरकार ने single use plastic के उपयोग को कम करने के लिए गाइडलाइंस तैयार की हैं और एक मल्टी मिनिस्ट्रियल प्लान तैयार किया है। इंडिया का टारगेट है कि सिंगल यूज प्लास्टिक्स को खत्म कर दिया जाए 2022 तक। अब इंपॉर्टेंट बात है कि single use plastic क्या होता है। ये ऐसी डिस्पोजेबल प्लास्टिक है जो जनरली प्लास्टिक पैकेजिंग के तौर पे इस्तेमाल की जाती है और जो उसका बेसिकली पर्पज़ है वो ये है कि वो सिर्फ एक ही बार इस्तेमाल की जाती है और उसके बाद उसको फेंक दिया जाता है। हालांकि कोई फिक्स डेफिनेशन नहीं है single use plastic के बारे में और ये कंट्री से कंट्री वेरी करती है। इसमें क्या-क्या आइटम आ सकता है? इसमें आ सकती है प्लास्टिक की थैलियाँ, जो स्ट्रॉ से हम लोग कोल्ड ड्रिंक पीते हैं वो वाले स्ट्रॉज, क्योंकि उनको आप एक बार यूज़ कर लेते हैं फिर उनको फेंक दिया जाता है, उस स्ट्रॉ से कोई और नहीं पीता। उसके अलावा वाटर बॉटल्स, फूड की पैकेजिंग, ये सब जो होता है सब single use plastic से होता है। वाटर बॉटल भी एक बार आपने खरीद ली, भले ही आप उसको कितने भी साल तक यूज़ करते रहें वो अलग बात है, लेकिन ऐसा नहीं होगा इस बॉटल को वापस से कंपनी ले लेगी और इसी में पानी भर के वापस दे देगी। तो रिसाइकलिंग का यहाँ पे स्कोप नहीं होता, बस एक ही बार इसको इस्तेमाल किया जाता है। केंद्र सरकार का ये प्रपोजल है कि वो कलेक्ट करेगी दस हज़ार ton single use plastic items पूरे भारत से और उस सब कलेक्टेड प्लास्टिक को डिस्पोज कर दिया जाएगा और हम लोग single use plastic free nation बनना चाह रहे हैं 2022 तक। हालांकि अभी यहाँ पे न्यूज़ ये है कि पहले क्या है, इस पे बिल्कुल ब्लैंकेट बैन लगा दिया था, यानी आप single use plastic बिल्कुल भी नहीं कर सकते, बिल्कुल ब्लैंकेट बैन, यानी कोई भी इसमें लूप होल नहीं है, सीधी सी बात है, इस्तेमाल नहीं कर सकते तो नहीं कर सकते। पर अभी वो जो बैन है उसको कुछ टाइम के लिए हटा लिया गया है। हटाया क्यों गया है? क्योंकि हमारा देश जो है वो इकोनॉमिक स्लो डाउन से गुजर रहा है और साथ-साथ यहाँ पे अनएम्प्लॉयमेंट भी बहुत ज़्यादा हो रहा है। तो हमने सोचा अगर इस तरीके का कोई बैन लगा दिया गया तो कई सारी प्लास्टिक बनाने वाली इंडस्ट्रीज बंद हो जाएंगी और देश जब ऐसी भयंकर परिस्थिति से गुजर रहा है तो और ज़्यादा किसी को बंद करवाना ठीक नहीं है। इसी को सोचते हुए फिलहाल के लिए ब्लैंकेट बैन हटा दिया गया है। अब हम देखते हैं क्या इंपैक्ट हो रहे थे single use plastic के। देखिए, सबसे पहले तो ये प्लास्टिक जो है वो माइक्रो प्लास्टिक के तौर पे मरीन लाइफ को डिसरप्ट कर रहा था, समुद्र में पड़ा रहता है और ये डिग्रेड नहीं होता, वर्षों तक पड़ा रहता है। जनरली क्या होता है, जो बड़ी मछलियाँ होती हैं वो इस तरीके के प्लास्टिक खा लेती हैं, डाइजेस्ट हो नहीं पाता, तो एक समय आके वो सब प्लास्टिक उनकी मृत्यु का कारण बनता है। तो इस तरीके से बहुत सारे डीप ड्वेलिंग ओशियन मैमल्स जैसे कि वेल्स हैं वो इससे बहुत ज़्यादा प्रभावित होते हैं। उसके अलावा 49% जो बीच पे कचरा होता है वो इसी तरीके का आपको मिलेगा। ह्यूमन हेल्थ को भी ये नुकसान पहुंचाता है, क्योंकि एक बार ये environment में रिलीज़ हो गया तो ये क्या होता है, धीरे धीरे करके लीच हो जाता है। लीच होके ये पहुंच जाएगा ग्राउंड वाटर में, यानी ऐसे सड़क के ग्राउंड वाटर तक पहुंच जाएगा। जब आप उस पानी को पियेंगे तो वो आपके शरीर में पहुंच के आपको बहुत अलग-अलग तरीके की बीमारियां कॉज कर सकता है। इनफैक्ट देखा यहाँ तक गया है कि प्लास्टिक के इस्तेमाल से कैंसर जैसी भयंकर बीमारियां होती हैं। फिर एनवायरमेंटल पोल्यूशन तो आपको मालूम ही है। उसके अलावा हमने एक चीज़ डिस्कस की थी कि ऐसा प्लास्टिक जाके पाइप में अटक जाता है और ड्रेनेज को चोक कर देता है। भाई ड्रेनेज चोक हो गया तो क्या होगा, अगर तेज़ बारिश हो गई तो पानी निकलने की जगह नहीं है, ये पानी भर जाएगा और urban flooding कॉज करेगा। तो दोस्तों इसी के साथ हम अपना आज का लेसन समाप्त करते हैं। मैं आने वाले वीडियोस में आपके साथ आगे के टॉपिक्स डिस्कस करूंगा। उम्मीद करता हूं इस लेक्चर सीरीज से आपको फ़ायदा हो रहा होगा और आपके कॉन्सेप्ट्स मजबूत हो रहे होंगे। आप पूरी लेक्चर में मेरे साथ बने हैं, इसके लिए मैं आपका धन्यवाद करता हूं।